ऑलराइट, क्या मेरी आवाज आप तक आ रही है? सारे लोग एक बार कंफर्म कीजिएगा। सॉरी डिले के लिए थोड़ा सा क्षमा याचना मांगूँगा आप लोग से, थोड़ी सी टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई थी। अगर मेरी आवाज आप तक पहुँच रही है तो यस लिख के सब लोग बताएँगे। अगर मेरी आवाज आप तक पहुँच रही है तो सारे लोग यस लिखकर बताएँगे। थोड़ा सा माफी चाहूँगा, थोड़ा सा लेट हो गया इसके लिए। Okay okay, thank you bro. मेरी आवाज आप तक पहुँच रही है? सारे लोग एक बार कंफर्म कीजिएगा। मेरी आवाज आप तक पहुँच रही है? सारे लोग एक बार कंफर्म कीजिएगा। Yes sir, yes sir, yes sir. चलिए फटाफट सारे लोग क्लास को, अ, क्लास के सेशन को शेयर कीजिए और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ सारे लोग शेयर करेंगे फटाफट। चलिए हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं Current affairs, तो सारे लोग एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए क्योंकि थोड़ा सा लेट हो गया है, इसके लिए माफी चाहूँगा। ज्वाइन now, चलिए चलिए ओके। तो मैं उम्मीद करता हूं मेरी आवाज आप तक आ रही हो और आप तक बहुत क्लियर आ रही हो। आ जाओ सब लोग, क्लास स्टार्ट हो गई है। चलिए सारे लोग, सारे लोग, सारे लोग फटाफट जितने भी ग्रुप्स हैं उन सारे के सारे ग्रुप्स में सारे लोग क्लास को शेयर कीजिए और जितना हो सके उतना अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हम लोग अब स्टार्ट करने वाले हैं आज का हमारा Current affairs, जो कि आपके BPSC exam, BSSC exam, civil code और बिहार से जुड़े हुए जितने भी आपके एग्जाम है सारे के सारे एग्जाम में Current affairs की प्रॉब्लम्स को दूर करने वाला है। तो गुड मॉर्निंग सबको, ठीक है। अब चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। आज हम लोग करने वाले Most Important Current Affairs 2022 के, जो कि नवंबर महीने का हमारा जो बचा हुआ था वो हम लोग आज कवर अप करेंगे, क्योंकि हम लोगों ने मिड नवंबर तक के सारे 15 नवंबर तक के Current affairs को हम लोगों ने कवर अप कर दिया था और आज हम उसके आगे के Current affairs को कवर अप करेंगे। तो एक नजर में आपको सब कवर आज की इस क्लास में होने वाला है। तो फटाफट सारे लोग अपने क्लास के लिंक को कॉपी कीजिए और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो दोस्तों जैसा कि हर एक क्लास की शुरुआत हम लोग करते हैं एक पॉजिटिव थॉट के साथ, तो आज की जो दोस्तों हमारी पॉजिटिव थॉट है वो यह है, तीन बेहतरीन सलाह। सोचो मत, शुरुआत करो, वादा मत करो, साबित करो और बताओ मत, करके दिखाओ। तो दोस्तों इसी पॉजिटिव थॉट के साथ हम लोग अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का हमारा Current affairs का पहला क्वेश्चन आप सबके सामने यह रहा। ऑलराइट, तो चलिए दोस्तों यह रहा आपका आज का पहला प्रश्न। India US joint military exercise Yudh Abhyas 2022 is held in which Indian state? यानी कि भारत अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास 2022 किस भारतीय राज्य में आयोजित किया गया था? क्या ये गोवा है, क्या ये आंध्र प्रदेश है, क्या ये उत्तराखंड है, क्या ये सिक्किम है, या फिर E none of the above, more than above? बोले फटाफट क्या हो जाएगा, सब लोग जवाब देंगे। आप लोग को जवाब देना है कि भारत अमेरिका के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास, संयुक्त सैन्य अभ्यास मतलब ये हो गया दोस्तों, सैन्य अभ्यास मतलब क्या हो गया दोस्तों, तो मिलिट्री एक्सरसाइज। तो आप लोगों को दोस्तों बताना है कि संयुक्त सैन्य अभ्यास यानी कि मिलिट्री एक्सरसाइज दो देशों के बीच किया जाता है ताकि दो देश के बीच में एक कॉपरेशन बने, एक, एक दोस्ताना एक सैन्य अभ्यास किया जाता है ताकि मुश्किल के वक्त में जब वो लोग साथ लड़ें तो वो अच्छे से इसको कर पाए। ऑलराइट, बताइए क्या हो जाएगा? उत्तराखंड, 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 विवेक यादव उत्तराखंड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों। क्या हो जाएगा सर? आपकी क्लास करे कि इंग्लिश की दोनों एक ही टाइम पे हो रही है, कोई बात नहीं, दोनों एक ही टाइम पे हो रही है तो क्या हो गया दोस्त, जो मर्जी हो उसकी आप ये कीजिए। करंट अफेयर्स की क्लास आपकी वीक में एक दिन होती है तो आप इसको भी कर सकते हैं, जैसी आपकी मर्जी हो आप उस क्लास को अपने हिसाब से कर सकते हैं। बोले फटाफट, सब लोग के जवाब चाहिए मुझे। राकेश आर्यन सी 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 बता रहे हैं। मिस अदिति उत्तराखंड, बोलिए। शालिनी श्रेया, राकेश, राकेश बताइए क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Uttarakhand. Uttarakhand is the right answer. और मैं आप लोग को बताना चाहूंगा दोस्तों कि अभी जस्ट रिसेंटली भारत और अमेरिका के बीच में संयुक्त अभ्यास जिसका नाम है युद्ध अभ्यास का 18वां संस्करण, तो कोई आपसे पूछे अगर कि कौन सा संस्करण यह आपके हुआ है तो आपको दोस्तों जवाब देना है कि 18वां संस्करण जो है युद्ध अभ्यास जो है भारत और अमेरिका के बीच में हुआ है और यह आपके उत्तराखंड में आयोजित किया गया है। और भारत और अमेरिका के बीच में हर साल सैन्य अभ्यास किया जाता है। मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि इंडिया और अमेरिका के बीच में हर साल और जिसका आपका एटीन्थ नंबर का या आपका सैन्य अभ्यास देखने को मिला है। और जैसा कि अभ्यास वास्तविक नियंत्रण रेखा एलसी के लगभग 100 किलोमीटर की दूर आयोजित किया जा रहा है, यानी कि मतलब कि यह कहा जा रहा है कि क्योंकि उसको उत्तराखंड के पे करने का इसको एक इसके पीछे का सबसे बड़ा स्ट्रेटजिक एक एडवांटेज अगर हम लोग कह सकते हैं तो दोस्तों यह है कि उत्तराखंड के बारे में आपको पता होगा, अगर मैं भारत का यहाँ पे आप लोग को नक्शा बना के दिखाऊं भारत का, तो दोस्तों उत्तराखंड के बारे में आपको पता होगा कि उत्तराखंड की सीमा चाइना यानी कि चीन से लगती है। और जब उत्तराखंड की सीमा चाइना यानी कि चीन से आपके लगती है तो यह बेसिकली एक चाइना को एक मैसेज देने के लिए भी बात कही गई कि चाइना से लगभग 100 किलोमीटर की दूरी पर यह अभ्यास किया जा रहा है, तो चाइना को एक मैसेज भी दिया जा रहा है कि भैया अगर चाइना तुम अगर कुछ उल्टा पुल्टा करोगे तो हमारे पास बहुत बड़ी ताकतें बैठी हुई है, तो इसको ध्यान रखिएगा। तो यह इसीलिए यह सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अभी जस्ट युद्ध अभ्यास जो कि भारत और चाइना के बीच का, भारत और अमेरिका के बीच का एक सैन्य अभ्यास है, दोस्ताना सैन्य अभ्यास, जिसको अभी हाल ही में उत्तराखंड में आपके किया गया है। डायरेक्टली आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे तो इन चीजों का आप ख्याल रखिएगा, आपके एग्जाम में डायरेक्टली यहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। आइए एक बार सारे लोग सेशन को शेयर करेंगे, जितने भी बच्चे हैं सारे लोग सेशन में शेयर करेंगे। अगर आपको आदित्य सर से थोड़ा सा भी प्यार होगा तो सारे लोग सेशन को जरूर शेयर करेंगे, ठीक है। साउंड स्लो आ रहा है क्या? साउंड स्लो आ रहा है? साउंड ओके है? Ready for war? Sound okay है ना? एक बच्चा लिख रहा है साउंड स्लो आ रहा है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। As per recent data, what is the maternal mortality rate in India during 2018 and 20? अभी हाल ही में एक आंकड़े के अनुसार 2018-20 के दौरान भारत में मातृ मृत्यु दर, जिसको एमएमआर हम लोग कहते हैं, वह कितना रहा है। अब मातृ मृत्यु दर क्या होता है, अगर मैं आपको बताऊं कि mortality ratio rate, maternal mortality ratio rate या फिर जिसको हम लोग कहते हैं मातृ मृत्यु दर, यह होता क्या है, तो दोस्तों मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि मातृ मृत्यु दर, साउंड कभी कभी स्लो आ रहा है या सही है सर? साउंड स्लो आ रहा है सर? साउंड स्लो आ रहा है क्या?
रुकिए मैं बुला लेता हूं टीम को। साउंड स्लो आ रहा है तो साउंड स्लो का जवाब ये हो जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं एमएमआर आपको बताना चाहूंगा कि एमएमआर क्या होता है दोस्तों। तो एमएमआर के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह बेसिकली भारत में मातृ मृत्यु दर यानी कि आपके प्रति, जैसे यह कहा जाता है कि प्रति लाख यानी कि एक लाख प्रति आपके एक लाख महिलाओं में जो बेसिकली आपके प्रजनन कर प्रजनन के दौरान में ये, ये कह सकते हैं हम लोग कि जब वो जब वो बेसिकली प्रेग्नेंट रहती हैं तो प्रेग्नेंट रहने यानी कि गर्भवती जब वो रहती है तो उनकी कितनी मृत्यु होती है गर्भवती होने के दौरान, उसको हम लोग कहते हैं एमएमआर यानी कि आपके मातृ मृत्यु दर, एमएमआर जिसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो। तो अभी जस्ट रिसेंटली इसका आपके डेटा आया है, तो आपको बताना है कि क्या होगा इसका जवाब। बताइए फटाफट क्या हो जाएगा, बताइए। तो सत्तानवे, 97 प्रतिशत यानी कि 97 लाख जीवित जन्म, यानी कि बहुत ही अच्छा रेशियो हमें देखने को मिल रहा है, 97 प्रति लाख जीवित, यानी कि हमें यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है कि भैया कुछ हमें इंप्रूवमेंट यहाँ पे देखने को मिली है। तो भारत में रजिस्ट्रार जनरल द्वारा जारी विशेष बुलेटिन के अनुसार भारत में तकरीबन 2018-20 से मातृ मृत्यु दर एमएमआर में संतानवे प्रतिशत लाख जीवित जन्मों में महत्वपूर्ण गिरावट देखने को मिली है, जो कि यह बहुत ही अच्छा आंकड़ा है। यानी कि इसमें हम यह कह सकते हैं कि मातृ दल में हमें गिरावट देखने को मिली है, जो कि एक अच्छा साइन होता है। यहां पे गिरावट है मतलब कि अच्छा साइन है, इसका मतलब ये मत समझिएगा ज्यादा होना अच्छा होता है। इसमें अगर लोग कम मरे, ऐसी गर्भवती महिलाएं कम मरे, वो अच्छा होता है, वो अच्छा सीन होता है, ठीक है। चलिए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। <clears throat> अगला प्रश्न दोस्तों हमारा क्या है कि भारत और किस देश के बीच आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता ईसीटीए दिसंबर 2022 से लागू होने वाला है। Economic cooperation and trade agreement जिसको हम लोग कहते हैं ईसीटीए, या आपको भारत और कौन से देश, देश के बीच में लागू होने वाला है दिसंबर 2022 से। फटाफट जवाब दीजिए, इस प्रश्न का उत्तर दीजिए फटाफट मुझे, क्या हो जाएगा। अगर मैं आपसे पूछूं दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं, कोई बात नहीं, अब क्या कर सकते हैं, अब क्लास लग गई तो करंट अफेयर्स संडे का दिन था, मेरी दो दो क्लास है, करंट अफेयर्स की क्लास है, एक बीपीएससी की क्लास है, तो एक ना एक क्लास तो मुझे लगानी ही पड़ती। चलिए बताइए, भारत और किस देश के बीच आर्थिक सहयोग, भारत, साउंड की दिक्कत आ रही है, बच्चे लोग कमेंट कर रहे हैं, हाँ थोड़ी स्लो जा रही है, देख लीजिएगा, ठीक। भारत और किस देश के बीच आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता ईसीटीए दिसंबर 2022 से लागू होने वाला है। ठीक है, आपके साउंड की समस्या मैंने बोल दी है, ठीक है, थोड़ा सा वो देख कर लेते हैं सही। तो भारत और किस देश के बीच विश्व बीच आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता ईसीटीए दिसंबर 2022 से लागू होने वाला है? क्या यूएई है, क्या ऑस्ट्रेलिया है, फ्रांस है, श्रीलंका है, या फिर E none of the above more than above. बताए साहिलो क्या हो जाएगा? अभी साउंड सही है? हाँ बिल्कुल, साउंड इज ओके, ओके, शुक्रिया शुक्रिया। ये टीम पीसीआर जो है भाई बहुत मेहनत करती है यार, इसके कारण ही इतनी सारी क्लासेस हो पाती है हमारी।
ऑलराइट, चलिए हमेशा एक स्विच पे एक बार वार्निंग दबाता हूं और ये हाजिर हो जाते हैं, बहुत ही अच्छी बात है। तो एक बार इनके हेड्स अप के लिए भी तालियां कि जितनी ज्यादा मेहनत ये लोग करते हैं। बोले फटाफट। Vandana Sinha good morning. Mic हट जाता है सर, माइक हट जाता है। अब रुकिए माइक मैं सही कर लेता हूं फिर। इतना सही है, इतना तो सही है, माइक सही है। चलिए माइक को माउथ के पास रखिए सर। हाँ माउथ के पास ही है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ठीक है। अब चलिए माइक इधर उधर होता है सर तो वॉइस में प्रॉब्लम आ जाती है। चलिए ठीक है, हैट्स ऑफ। चलिए तो इसका जवाब दोस्तों क्या हो जाएगा? भारत और किस देश के बीच आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता ईसीटीए दिसंबर 2022 से लागू होने वाला है? यूएई, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, श्रीलंका या फिर E none of the above more than above. तो दोस्तों मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि भारत और दूसरा कौन सा देश है दोस्तों, तो दूसरा देश जैसा कि मैं देख पा रहा हूं, अरे भैया इतना ज्यादा आप लोग पढ़ते हो, रूपवंती कुमारी जी, सूरज जी, प्रिया यादव जी, मैं भी हूं सर जी, बिल्कुल, मिस अदिति, पलक, प्रिया, वाह, आप लोग के नाम को देख करके मेरा दिल गदगद हो जाता है। रोज वही नाम मुझे बहुत अच्छा लगता है कि रोज आप मेरी क्लास को इतनी शिद्दत से करते हैं। सोनी पाठक जी, ठीक है, मेरा सेल्फ राहुल नाम सुना ही होगा, हाँ राहुल, बिल्कुल सही बात है। तो जवाब क्या हो जाएगा? Australia. Australia is the right answer. Australia इस प्रश्न का सही उत्तर आपके हो जाएगा। और देखिए क्या इमोजी का इस्तेमाल किया जा रहा है, ऑस्ट्रेलिया के साथ कंगारू का इस्तेमाल। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते के लिए दिसंबर 2022 से लागू होने वाला है। और यहां पे हम कह सकते हैं कि इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन और ट्रेड एग्रीमेंट जो है इंडिया और आपके ऑस्ट्रेलिया के बीच चालू किया गया है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। और इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता जिसको हम लोग कहते हैं ईसीटीए 29 दिसंबर 2022 को लागू होगा। और भारत ऑस्ट्रेलिया ईटीसीए वस्तुओं और सेवाओं में द्विपक्षीय व्यापार को बढ़ाएगा और रोजगार के नए अवसर पैदा करेगा। कैसे? तो देखिए, जैसे मान के चले कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच कोई ट्रेड हो रहा है, कुछ व्यापार हो रहा है, तो उस व्यापार में कम से कम टैक्स दिया जाएगा, दोनों एक दूसरे की तरफ इन्वेस्ट करेंगे। इससे क्या होगा कि इकोनॉमिक जो है, हमारी जो अर्थव्यवस्था है वह बेहतर होगी, दोनों देश के बीच, देश के बीच में एक आपसी तालमेल होगा और इसी तालमेल के कारण यह सारी चीजें अच्छी होंगी। ठीक है, इसके अलावा समझौता के तहत ऑस्ट्रेलिया द्वारा 100% टैरिफ लाइनों पर शुल्क समाप्त किया जाना जाना है। मतलब कि टैरिफ यानी कि जो टैक्स है उसको टैक्स को पूरी तरह से समाप्त करने की बात कही जा रही है। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में अभी रिसेंटली आपके यानी कि आर्थिक और आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता लागू हुआ है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ। उल्टा लगा हुआ है, कहाँ है भाई माइक, कहाँ उल्टा लगा हुआ है यार, सही तो है माइक, उल्टा कहाँ यार, सही तो है माइक, माइक अब इससे ज्यादा सही क्या होगा, सही है माइक, बिल्कुल सही है माइक। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। नहीं नहीं, इससे पहले हुआ था, अभी रिसेंटली Current Affairs में। Which state launch a scheme to provide rupees ten thousand stipend per annum to the female pursuing post graduate programme? किस राज्य ने स्नातकोत्तर कार्यक्रम करने वाली महिला, यानी कि ऐसी महिलाएं जो कि पीजी कर रही हैं, पोस्ट ग्रेजुएट कर रही हैं, एमए कर रही है, एमएससी कर रही है, एमकॉम कर रही हैं, उनको प्रतिवर्ष दस हजार रुपए वजीफा प्रदान करने की योजना शुरू की है। यानी कि स्टेफन, यानी कि दस हजार रुपए की सहयोग मदद करने की किया है कौन से सरकार ने? क्या ये गुजरात है, क्या ये असम है, क्या ये तमिलनाडु है, क्या ये कर्नाटका है, या फिर E none of the above more than above? बोलिए कौन से सरकार ने ये किया है? जो जवाब देगा उसको मिलेगा एक जबरदस्त इनाम। बताइए। सी तमिलनाडु, तमिलनाडु अभी रिसेंट की बात मैं कर रहा, बोलिए तमिलनाडु। सारे लोग बेसिकली <laughs> फंस गए, सब लोग, सब लोग फंस गए भाई। सही जवाब इसका हो जाएगा Assam. Assam is the right answer. Assam इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। आसाम में अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि राज्य ने शैक्षिक संस्थानों में जो आसाम राज्य के यानी कि जो स्टेट यूनिवर्सिटीज है आसाम के, वहां से जो लोग आपके पीजी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम कर रहे हैं, उनकी महिला छात्राओं को, महिला छात्रों को दस हजार रुपए का वजीफा प्रदान करने के लिए एक योजना शुरू की है। और यह वजीफा छात्रों के आने जाने और अन्य संबंधित खर्चों को पूरा करने में एक सहायता होगा, जिसके कारण वो लोग क्या कर सकते हैं, जिसके कारण वो लोग काफी अच्छे से अपनी सहयोग राशि को कर सकते हैं। क्लियर है दोस्त? क्लियर है सब लोगों को? सब लोगों को यहां तक पॉइंट्स क्लियर है? बताइएगा फटाफट। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। सर सिर्फ पलक राइट आंसर था, सिर्फ पलक का राइट आंसर था। चलिए बहुत बढ़िया। अगले प्रश्न, इसलिए तो बोलता हूं पलक बढ़िया लड़की है। अगले प्रश्न की तरफ, खबरों में रहा किरीट पारिख समिति किस क्षेत्र से संबंधित रखता है? किरीट पारिख एक कमेटी है, किरीट पारिख कमेटी। यह आपको बताना है कि अभी रिसेंटली ये काफी ज्यादा न्यूज में थी, तो आपको दोस्तों बताना है पिछले लास्ट हफ्ते ये काफी ज्यादा न्यूज में थी, तो दोस्तों आपको मुझे बताना है कि यह जो कमेटी है यह आपके कौन से क्षेत्र से ताल्लुकात रखती है, बताइए। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सबको। सर बिहार में हूं ना, आरक्षण बिहार में है ना? हाँ बिल्कुल बिहार में आरक्षण है महिलाओं के लिए, बिहार में बिल्कुल आरक्षण है महिलाओं के लिए। इस प्रश्न का सही उत्तर देंगे सारे लोग, सारे लोग इस प्रश्न का सही उत्तर देंगे। और भैया सारे लोग वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, आप लोग के लिए इतनी कड़ी मेहनत करके संडे को भी क्लास लगा रहा हूं, तो सारे लोग वीडियो को जरूर लाइक करें फटाफट। अगर मैं आपसे पूछूं कि खबरों में रहा किरीट पारिख समिति किस क्षेत्र से संबंधित है, बताइए। क्या एक क्रिप्टो करेंसी से है, गैस के प्राइस से है, ई व्हीकल से है, या रिवर डिस्प्यूट नदी विवाद से है, ई वाहन से है, गैस मूल्य निर्धारण से है, या क्रिप्टो मुद्रा से है, या फिर E none of the above more than above. बताइए फटाफट क्या हो जाएगा। बी हो जाएगा, पूजा कुमारी सी हो जाएगा, पलक ठाकुर बी बता रहे हैं। बोले सारे लोग। मिस अदिति ई वाहन, सोनी पाठक सर सरकार महिलाओं को ही देते हैं, सब लोग के लिए ध्यान नहीं देते। कोई नहीं, आवाज को बुलंद किया जाएगा। सूरज पाठक जी, रितेश पांडे, अमर अमरजीत सी, सिर्फ एक पलक जी हैं जिनका सही जवाब आ रहा है। प्रिया यादव का भी अब सही जवाब आ रहा है। जवाब क्या हो जाएगा कि खबरों में रहा किरीट पारिख समिति जो है या आपके गैस मूल्य निर्धारण से ताल्लुकात रखता है। तो आप लोग को मैं बताना चाहूंगा किरीट पारिख जो है या आपके गैस मूल्य, गैस प्राइसिंग से रखता है। तो गैस मूल्य निर्धारण पर किरीट पारिख समिति ने हाल ही में केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्रालय को अपनी रिपोर्ट अभी आपके सौंपी है और यह भी आपके रिसेंटली न्यूज में था। तो पैनल ने सुझाव दिया है कि पुराने या पुराने क्षेत्रों से गैस पर चार अमेरिकी डॉलर प्रति मिलियन ब्रिटिश थर्मल यूनिट का न्यूनतम मूल्य और 6.5 अमेरिकी डॉलर प्रति आपके एम एम बी टी यू का कैंप या सीलिंग मूल्य है। और यह जो आपकी कमेटी, आपको सिंपल सा ये याद रखना है कि आप लोग को, आप लोग अगर एग्जाम में पूछा जाए कि आपकी किरीट पारिख कमेटी जो है क्या चीज रिलेटेड है, तो यह रेगुलेट करने के लिए किसको, तो गैस प्राइसिंग को, यानी कि गैस मूल्य निर्धारण को यह रेगुलेट करने के लिए, उसको चलाने के लिए यह जो कमेटी है यह आपके रिलेटेड है। और पैनल ने यह भी सिफारिश की कि घरेलू गैस की कीमतों को अंतर्राष्ट्रीय कीमतों से जोड़ा जाना चाहिए, जिससे एक स्टैंडर्ड प्राइस, एक यूनिफॉर्म प्राइस आपको देखने को मिले। ठीक है, क्लियर है? <clears throat> चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ हम लोग। तो दोस्तों अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस फ्रांसीसी खाद्य उत्पादन को यूनेस्को विरासत का दर्जा दिया गया है। अब देखिए यूनेस्को का हेरिटेज स्टेटस, यूनेस्को का हेरिटेज स्टेटस कुछ ऐसी चीजों को मिलता है जो बेसिकली बहुत ही यूनिक हो अपने आप में। तो दोस्तों आप लोग को मेरे साथ जवाब देना है, ठीक है। मेरे लिए खुश नहीं हो सकती, आह पलक ठाकुर जी खुश हो जाइए पलक ठाकुर जी के लिए। तो अभी फ्रांसीसी खाद्य उत्पादन को यूनेस्को विरासत का दर्जा दिया गया है, क्या किसको दिया गया है? क्या ये बेसिकली आपके क्रोसेंट को है, या फिर आपके बैगुरेट को है, या फिर आपके रेट टोली को है, या फिर आपके एक्सकोग्राट डी बैरगोन को है, या फिर E none of the above more than above. तो हाल ही में किस फ्रांसीसी खाद्य उत्पादन को यूनेस्को विरासत का दर्जा दिया गया है? फ्रेंच रोल, वैगुएट, रेड टॉली, या फिर आपके एस्केरगोट्स डी बैरगोन्स, या फिर E none of the above more than above. बताइए क्या हो जाएगा, बोलिए बोलिए फटाफट क्या हो जाएगा। अर्नब सिंह, एक तो मेरा नाम ही लेते हैं सर, मेरे आंसर भी सही होता है। अरे भैया अर्नब सिंह जी, चलिए अर्नब सिंह जी का आंसर सही था। बताइए फैन ऑफ आदित्य ये बता रहे हैं, पलक ठाकुर, मिस आयुष सिंह, हाँ हाँ नाम ही लेके सबको दिक्कत हो रहा है। अरे भैया फैन ऑफ आदित्य अर्नब सिंह, बताइए अर्नब सिंह। अरे बिल्कुल आपका नाम अब लूंगा। सलोनी कुमारी डी बता रहे हैं, बोलिए क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर। मेघा सिन्हा जी ए, विवेक यादव, Fan of Aditya A, Megha Sinha ji A, Ritesh Pandey B बता रहे हैं, ठीक है, फैन ऑफ आदित्य ए। अरे भाई साहब सब लोग फंस गए, Current affairs नहीं पढ़ रहे क्या? इसलिए बोलते हैं संडे को आइए और आदित्य सर के Current affairs को कवर अप कीजिए। वीकली Current affairs आपका कवर अप हो जाएगा और कहीं से भी अगर आप Current affairs पढ़ रहे हैं तो आपका टेस्ट हो जाएगा। सही जवाब इसका हो जाएगा B, B is the right answer. बागुएट, content की कोई कमी आपको नजर नहीं आएगी मेरी क्लास में। ऐसे ऐसे क्वेश्चन लाएंगे इंटरनेशनल से, नेशनल से, आपके बिहार स्टेट से, या फिर आपके स्पोर्ट्स से, या फिर आपके अन्य किसी भी जगह से, जो भी आपके आसपास की घटनाएं चल रही हैं। हफ्ते में एक दिन टाइम दीजिए मुझे दो तीन घंटे का, मैं आपका हफ्ते का हफ्ता Current affairs करा दूंगा हर संडे को। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। कहां से पढ़े? संडे को यहां आया कीजिए, पढ़ा कीजिए। जवाब इसका हो जाएगा B, B is the right answer. अब देखिए यह कैसा दिखता है, तो देख रहे हैं बड़ा खूबसूरत सा दिखता है, सुबह सुबह देख के मुंह में पानी आ गया। तो फ्रेंच आपके बैगुएट हाल ही में यूनेस्को अमृत संस्कृति विरासत का दर्जा से सम्मानित किया गया है और national federation of French bakeries के अनुसार यह जो फ्रेंच में जो फ्रेंच की जो बेकरी बेकरीज होती है ना, कि बेक किया हुआ जो आइटम होता है, यह काफी ज्यादा फेमस होता है। और फ्रांस में हर साल छह बिलियन से अधिक बेगुलेट्स बेक किए जाते हैं और यह क्रस्टी बाहरी और नरम मध्य वाली एक रोटी है। वाह वाह वाह, मुंह में पानी आ गया। और फ्रांसीसी जीवन का एक अवि-, अविभिन्न अंग है और काफी टाइम से हिस्टोरिकली, मतलब कि बहुत ही पुराने काल से फ्रांस में इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। पुराने के समय में राजा महाराजा सैनिक और आज के समय भी लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, इसीलिए इसको मिला है यह। ठीक है, क्लियर है? चलिए यहां तक सबको क्लियर है? सबका कटा चलान नहीं, एक बच्चे ने सही जवाब दिया था, एक बच्चे ने सही जवाब दिया था, मुझे याद है। चलिए, जैसे देखा वैसे ही गलत करने गए मैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाँ, करंट का प्लेलिस्ट बना हुआ है, करंट का प्लेलिस्ट बना हुआ है, याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं भाई। रासायनिक युद्ध में सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस कब मनाया जाता है? When is the day of the remembrance of all victim of chemical warfare observed? क्या ये नवंबर पांच है, नवंबर दस है, नवंबर पंद्रह है, नवंबर तीस है, या फिर E none of the above, more than above? आप लोग को दोस्तों जवाब देना है, रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस कब मनाया जाता है? क्या ये पांच नवंबर है, दस नवंबर है, पंद्रह नवंबर है, तीस नवंबर है, या उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक? सर यह क्या चीज हमको पानी पानी कर दिया, हुआ <laughs> मुंह में पानी आ गया सबके, मुंह में लड्डू फूटा है। आयुष सिंह डी, रोकस प्रवीण बी, अर्नब सिंह दस नवंबर, शालिनी श्रेया बोलिए सब फटाफट। अर्नब सिंह 10 नवंबर, 10 नवंबर हो जाएगा। मेघा सिन्हा बी। थोड़ा सा तो दिमाग लगाइए, अगर मैं बोल रहा हूं कि सेकेंड हाफ नवंबर का करंट अफेयर्स आप लोग को मैं करा रहा हूं तो ऑब्वियस चीज है ये तीन तो नहीं होगा। एक नवंबर का करंट अफेयर्स मैंने पार्ट वन का करा रखा है तो जवाब इसका हो जाएगा 30 नवंबर, क्योंकि जब पुराने करंट अफेयर्स मैंने करा रखे हैं तो फिर नए कराऊंगा, तो नए कराऊंगा, थोड़ा दिमाग तो लगाइए। अगर हर संडे को आप क्लास करते हैं तो जवाब हो जाएगा तीस, तीस नवंबर। अब आइए यह क्या होता है, तो हर साल 30 नवंबर को रासायनिक युद्ध में सभी पीड़ितों के लिए एक स्मरण दिवस मनाया जाता है। रासायनिक युद्ध में यानी कि केमिकल वार्स जो होती है, इस केमिकल वार्स में जो बहुत सारे सैनिक हमारे सेकेंड वर्ल्ड वार में, सेकेंड वर्ल्ड वार आपके कब हुआ था तो 1939 से 1945, इसमें बहुत सारे केमिकल वार्स और उसके बाद भी इसका बहुत सारा इस्तेमाल हुआ था। और आज भी बहुत ही मतलब गुपचुप तरीके से, गुपचुप तरीके मतलब कि छुप छुपा करके केमिकल वार्स का काफी ज्यादा इस्तेमाल होता है। अभी आपको दिन पहले आप सुने होंगे कि सीरिया में केमिकल वारफेयर हुआ था, लेकिन उसको ऑन रिकॉर्ड नहीं किया जाता है क्योंकि यूएन ने इसको बैन कर रखा है। और इस दिन को संयुक्त राष्ट्र द्वारा रासायनिक युद्ध के पीड़ितों को याद करने के लिए अपनाया गया है और इसका उद्देश्य रासायनिक हथियारों के उपयोग को समाप्त करने के प्रयासों को प्रोत्साहित करना है और उन लोगों को याद करना है जो इस तरह के युद्ध के कारण पीड़ित हुए हैं। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है और आपके एग्जाम में प्रश्न यहां से डायरेक्टली बन सकते हैं। ठीक है, क्लियर है दोस्त, सब लोग को क्लियर है? चलिए अब देखिए सर आपकी माइक कहाँ कहाँ माइक आवाज नहीं आ रही क्या? अब सही है? रुकिए ऐसे कर लेता हूं मुंह के पास। अब सही है माइक? हाँ अब सही है माइक सबको? जी बिल्कुल सही है। चलिए अब आइए आगे हम लोग बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा क्या है? अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा कि भैया बताओ, अंतरिक्ष में अपने छह अंतरिक्ष यात्रियों को इकट्ठा करने वाला पहला देश कौन सा है? Which is the first country to gather six of its astronauts in space? यानी कि अंतरिक्ष में अपने छह अंतरिक्ष यात्रियों को इकट्ठा करने वाला पहला देश कौन सा है? यानी कि भैया ऐसा ऐसा हो रहा है कि अंतरिक्ष में, यानी कि जब ऊपर जाओगे स्पेस में तो कुछ देश के ऐसे एस्ट्रोनॉट्स हैं जो कि आसपास इकट्ठा हो गए और एक रिकॉर्ड बन गया कि अंतरिक्ष में अपने छह अंतरराष्ट्रीय छह अंतर अंतरिक्ष में छह अंतर अंतरिक्ष यात्रियों को इकट्ठा करने वाला पहला देश कौन सा है? क्या ये यूएसए है, क्या ये चाइना है, क्या ये रसिया है, क्या इजराइल है, या फिर E none of the above more than above? बोलिए क्या हो जाएगा? चीन। मिस अदिति जी, प्रिया यादव जी, रोक, राकेश, आयुष, सोनी, अमरजीत, मनोहर, परी, सनोली, अमरजीत, सुमित, सोनी पाठक, विवेक, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया अमरजीत। तो जवाब, जवाब इसका क्या हो जाएगा? है? आप लोग क्या जवाब दे रहे हो? ए कर रहे हो क्या? अरे नहीं नहीं, ए गलत है। <laughs> ए गलत है भाई, ए गलत है, यूएसए नहीं होगा।
मैं तो सही समझ रहा था कि ए, मुझे लगा ए, ए वाला चाइना वाला ए ऑप्शन है। जो लोग चीन जवाब दे रहे हो वो लोग सही है, ठीक है। सही जवाब इसका हो जाएगा चीन। अंतरिक्ष में अपने छह अंतरिक्ष यात्रियों को इकट्ठा करने वाला पहला देश आपका कौन बना है? तो पहला देश आपका बना है चीन। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? China is the right answer. देख रहे हैं भैया, छह अंतरिक्ष यात्री चाइना के और चीन तीन, चीन ने तीन अंतरिक्ष यात्रियों को अपने अंतरिक्ष स्टेशन पर ले जाने वाला अंतरिक्ष यान का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। और इसमें बेसिकली दो अंतरिक्ष यान थे और दो अंतरिक्ष यान से तीन को, तीन को एक, एक अंतरिक्ष यान से दूसरे में ट्रांसफर कर दिया गया और छह अंतरिक्ष यात्री को एक साल करने वाला, मतलब एक साथ चीन अंतरिक्ष में छह अंतरिक्ष यात्रियों को इकट्ठा करने वाला पहला देश बन गया है। और यह कहां पे हुआ है? तो सेंझू पंद्रह अंतरिक्ष यान, कौन सा अंतरिक्ष यान का नाम है? तो सेंझू फिफ्टीन अंतरिक्ष यान के launch March two F Y fifteen वाहक रॉकेट के ऊपर से विस्फोट किया गया और अंतरिक्ष स्टेशन से इस साल के अंत तक पूरा होने की उम्मीद है। और एक बार तैयार हो जाने के बाद तीन अंतरिक्ष स्टेशन रखने वाला पहला एकमात्र इस देश हो जाएगा। तो भैया चाइनीज लोग ना बड़े तरक्की कर रहे हैं, तुम लोग का कब खून को उलटेगा, कब तुम लोग भाई पढ़ाई करना शुरू करोगे? देख रहे हो चाइनीज लोग कितने ऊपर तक जा रहे हैं, कितना आगे पहुंच रहे हैं। तुम लोग का कब खून को उठेगा भाई बताओ, तुम लोग का कब खून खोल उठेगा? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न दोस्त हमारा क्या कह रहा है कि प्रोबासिलिया इचिनाटा किस देश के राष्ट्रीय वृक्ष प्रजाति है? आप लोग को दोस्तों जवाब देना है, Proboscidea echinata is the national tree species of which country. भाई आज क्लास बड़ी लंबी होगी, ध्यान रखिएगा। करंट अफेयर से पूरा वीकली करंट अफेयर्स है, तो वीकली करंट अफेयर्स को थोड़ा सा टाइम दे के हम लोग करेंगे, ठीक है। हाँ बिल्कुल वही चीज बता रहा कि आप लोग का कब खून बोलेगा। चलिए बताइए, पेवरासीलिया इचिनाटा किस देश की राष्ट्रीय प्रजाति है? अर्जेंटीना, जापान, ब्राजील, मिस्र या फिर E none of the above, more than above. बोरिसाई लोग जवाब देंगे। आप लोग को जवाब देना है प्रोब्रासीलिया इचिनाटा किस देश की राष्ट्रीय वृक्ष प्रजाति है? बोलिए फटाफट। हम लोग तो सिर्फ बाबू सोना में लगे हुए रखते हैं। <laughs> बिल्कुल सही बोला अर्नब ने। बताइए क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर? स्किप, स्किप काय कीजिएगा, प्रैक्टिस करें तो स्किप मत कीजिए, तुक्का तुक्का भी लगाइए, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, तुक्का भी दिमाग में लगाइएगा तो हो जाएगा क्लियर। मतलब अब होने वाला नहीं है सर जी क्लास से, मतलब अब हिलने वाले नहीं है सर जी क्लास से। बिल्कुल बताइए, बहुत अच्छा प्रिया यादव जी बोलिए। यस सर, यस सर, बोलिए क्या हो जाएगा सही जवाब? सही जवाब बताएं। सी ब्राजील। चलिए Brazil is the right answer. सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? ब्राजील। तो आपके पोब्रासीलिया इचिनाटा जो है यह आपके ब्राजील की राष्ट्रीय है, इस चीज के बारे में आपको पता होना चाहिए। देख रहे हैं बड़ी खूबसूरत सी है। तो ब्राजील वुड या फिर प्रोबिलिया सीलिया इचिनाटा ब्राजील का राष्ट्रीय वृक्ष उन्नीसवें कॉप नाइनटीन द्वारा परिस्थित दो में लुप्त प्रजाति जनजाति में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार सम्मेलन CITES में बनाए रखा गया है और इसीलिए अभी आपके काफी ज्यादा न्यूज में है। और ब्राजील की राष्ट्रीय लकड़ी एक मध्यम आकार का वृक्ष है जो कि आपके फैबेसी परिवार से संबंधित रखता है और अभी इसके विलुप्त होने के कगार पे यह आ पहुंचा है, इसीलिए वहां पे आपके इसके लिए एक इमरजेंसी डाली गई है, आपातकालीन डाली गई है कि इसको बचाया जाए और इसीलिए यह आपके अभी काफी ज्यादा न्यूज में है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि यह आपके इसीलिए ज्यादा न्यूज में है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। समाचारों में देखी जाने वाली पहाड़ी झाड़ी राइबोस किस देश की स्थानिक प्रजाति है? अभी जो राइबोस है, यानी कि एक राइबोस जो है, राइबोस एक आपके माउंटेन बस है, यानी कि पहाड़ियों में पाई जाने वाली आपकी एक झाड़ी कह लीजिए, या आपके कौन से देश में अभी न्यूज में थी काफी ज्यादा, या आपके कौन से देश में न्यूज में थी, कौन से देश की है, क्या ये चाइना की है, ग्रीस की है, यानी कि या फिर आपके साउथ अफ्रीका की, ऑस्ट्रेलिया की है, या फिर E none of the above, more than above. बताइए क्या हो जाएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी रिसेंटली न्यूज में देखी जाने वाली एक पहाड़ी झाड़ी जिसका नाम क्या है, राइबोस, किस देश की स्थानिक प्रजाति है, बोलिए। अब राजा से रानी बन गए हैं। अक्सर खूबसूरत चीज बहुत ही खतरनाक होती है सर। आहा, बहुत अच्छी बात है। Miss Aditi ji South Africa, Sanju ji C, इसके अलावा सुधांशु जी सी, मुकेश कुमार, अमरजीत, निकी, शालिनी, मेघा, पूजा, मुकेश, रितेश, गोल्डी, मिस अदिति, रश्मि, प्रिया, सौरभ, सौरभ। क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर? तो समाचारों में देखी जाने वाली पहाड़ी झाड़ी राइबोस जो है यह आपके दक्षिण अफ्रीका से ताल्लुकात रखती है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। तो साउथ अफ्रीका में यह है, देखिए कुछ इस तरीके से दिखता है आपको। और राइबोस नाम की पहाड़ी झाड़ी जो कि दक्षिण अफ्रीका के लिए स्थानिक है, का उपयोग एक अनोखे स्वाद के साथ लाल काढ़ा तैयार करने के लिए किया जाता है। और सैन और कोई समुदाय सबसे पहले राइबोस के पत्तों का स्वास्थ्य लाभों के बारे में जानने वाला है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आज राइबोस व्यापार व्यापक रूप से निर्यात की जाने वाली वस्तु है जो कि 30 से अधिक देशों को बेची जाती है। और अभी काफी ज्यादा ये न्यूज में थी क्योंकि इसके बारे में काफी ज्यादा रिसर्च हुआ है और यह पता चला है कि ये मेडिकल पर्पस से काफी ज्यादा अच्छी है और इसीलिए काफी ज्यादा यह आपके न्यूज में है राइबोस नाम की पहाड़ी झाड़ी, जो कि आपको कहां पे दोस्तों, तो आरएसए यानी कि रिपब्लिक ऑफ साउथ अफ्रीका में आपके पाई जाती है, दक्षिण अफ्रीका में यह आपके पाई जाती है, ठीक है। हाँ सुधांशु, सुधांशु जी बोलिए। चलिए अगला प्रश्न। अरे भाई अगला प्रश्न, अभी और प्रश्न है, ध्यान से रखिएगा। इसके लिए आप लोग को एक और एक इंफॉर्मेशन बता देता हूं, फिर आगे और प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अभी बहुत प्रश्न है, अभी तो शुरुआत है। लोकनायक 2.0, जो बच्चा बीपीएससी की तैयारी कर रहा है, सोच रहा है कैसे अड़सठवीं बीपीएससी की तैयारी किया जाए, पांच तारीख से लोकनायक बैच शुरू हो रहा है भैया, पांच तारीख से। इस लोकनायक बैच में अगर आपको इनरोल करना है तो आप कैसे करेंगे मैं बता दूंगा। इसके अलावा जो भी बच्चा सिविल कोर्ट एग्जाम की तैयारी करना चाह रहा है तो सिविल कोर्ट एग्जाम का 3.0 बैच आ चुका है जो कि आपके 20 दिसंबर से शुरू हो रहा है। तो सिविल कोर्ट वाले बच्चे जो नया बच्चे हैं तैयारी करना चाहते हैं 20 दिसंबर से, और जो बच्चे बीपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं 5 दिसंबर से। अब कैसे लेना है भैया इस सब का सब्सक्रिप्शन, तो सीधा सीधा आपको क्या करना है कि adda247 ऐप पे जाना है। ऐप पे जाने के बाद आपको यहाँ पे जाकर के अपना नाम, नंबर सब कुछ फिल कर देना है। स्टोर पे जाना है, अगर आप बिहार सिविल कोर्ट है तो बिहार सिविल कोर्ट सेलेक्ट कीजिए, बीपीएससी है तो बीपीएससी सेलेक्ट कीजिए। जैसे आपको, जैसे आप बीपीएससी सेलेक्ट कीजिएगा तो 9,999 आएगा, लेकिन वाई छह सौ चौवालीस जो कि आपके अपने आदित्य सर का कोड है इसको लगा दीजिएगा, फी आपकी हो जाएगी 2199। इसके अलावा अगर, इसके अलावा आप अगर सिविल कोर्ट एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो सिविल कोर्ट में भी क्या लगेगा कोड आपके अपने आदित्य सर का वाई छह सौ चौवालीस, प्यून और आपके लिए क्या हो जाएगा फी 779 हो जाएगा। और इसके अलावा क्लर्क और कोर्ट रीडर का 879 हो जाएगा। और रिद्धि बैच कंबाइंड लेते हैं तो बारह सौ रुपए बीस तारीख से आपकी 20 दिसंबर से आपके स्टार्ट है, तो ध्यान रखिएगा बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। और बीपीएससी वाला पांच तारीख से, तो जो भी आप करना चाहे लोकनायक बैच है बीपीएससी का, ये भी आप कर सकते हैं। लोकनायक बैच 2199 का एक फाइनल, मतलब बीपीएससी आपको टेस्ट करे उससे पहले आप खुद को टेस्ट कीजिए इस लोकनायक बैच के साथ। इसमें मैं आपको एक बिहार स्पेशल के सारे सब्जेक्ट, बाकी हमारी पूरी टीम है जो सारे आपके एक एक सब्जेक्ट को कराएगी। क्लियर है? चलिए, नहीं छुट्टी नहीं हुआ अभी और क्वेश्चन है। आइए अगला प्रश्न, किस राज्य में हाल ही में प्रदूषण से निपटने के लिए graded response action plan GRAP launch किया है? Which state recently launch a graded response action plan GRAP to combat pollution? यानी कि किस राज्य ने हाल ही में प्रदूषण से निपटने के लिए graded response action plan GRAP launch किया है? क्या ये पश्चिम बंगाल है, उड़ीसा है, राजस्थान है, पंजाब है, या फिर E none of the above more than above? बोले फटाफट। कोई बात नहीं, तो यह निशुल्क क्लास है, निशुल्क क्लास में आए आप लोग, और क्या बताइए फटाफट क्या हो जाए। अगर मैं आपसे पूछूं कि किस राज्य में हाल ही में प्रदूषण से निपटने के लिए graded response action plan GRAP launch किया है, बताइए फटाफट क्या हो जाएगा दोस्तों, बताइए फटाफट क्या हो जाएगा। सी, सी हो जाएगा। बोलिए क्या हो जाएगा दोस्तों, बताए जवाब दे फटाफट। सर अगर, अगर आंसर गलत हुआ फिर भी वो गलत होता है तो सही आंसर को माइंड में देंगे, फिर कब नहीं बताएंगे, फिर कभी नहीं बताएंगे।
सर अगर गलत आंसर देंगे फिर वो गलत होता है। देखिए जवाब आप लोग जरूर दीजिए, क्योंकि जवाब देने से क्या होगा, या तो आप सही होएगा या तो आप गलत होइएगा। सही होएगा तो अच्छी बात है, गलत होएगा तो मैं आपको सही करूंगा, और जब एग्जाम में आपके यही सेम क्वेश्चन आएगा तो आप उस प्रश्न को आसानी से उत्तर दे सकेंगे। ठीक है, तो दोस्तों इसका जवाब हो जाएगा पश्चिम बंगाल। तो किस राज्य में हाल ही में प्रदूषण से निपटने के लिए graded response action plan GRAP launch किया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपके हो जाएगा पश्चिम बंगाल ने अभी हाल ही में ये चीज किया है। अब आइए जानते हैं क्या है। तो पश्चिम बंगाल पर्यावरण पर्यावरण विभाग ने बढ़ते प्रदूषण से निपटने के लिए graded response action plan GRAP की घोषणा की है और कार्य योजना में समय समय पर आपके यंत्रीकृत सफाई और सड़कों पर पानी का छिड़काव, निर्धारित स्थलों पर धूल और कचरे का निपटाना, यह सारी चीजें इसमें जोड़ी गई है। तो अभी रिसेंटली पश्चिम बंगाल ने पर्यावरण विभाग ने प्रदूषण से निपटने के लिए आपके जीआरएपी यानी कि ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान की घोषणा आपके की है। क्लियर है? क्लियर है दोस्तों? चलिए आइए अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि एशिया की दूसरी सबसे बड़ी स्लम कॉलोनी धारावी, यानी कि एशिया की दूसरी बड़ी स्लम कॉलोनी है धारावी, जो कि आपके कहां पे है? तो जो कि आपके बॉम्बे में, मुंबई में आपको देखने को नजर आएगी, बॉम्बे या मुंबई जो कह लीजिए। तो अभी इसके नवीकरण के लिए यानी कि इसके रिनोवेशन के लिए कौन से कंपनी ने बोली लगाई है? क्या अडानी ग्रुप्स है, डीएलएफ है, टाटा है, या फिर आपके नमन डेवलपर्स है, या फिर E none of the above more than above. Which country won the bid for the renovation of Dharavi, the second largest slum colony in Asia? चलिए बताइए फटाफट क्या हो जाएगा इस प्रश्न का उत्तर। अगर मैं आपसे पूछूं कि एशिया की दूसरी सबसे बड़ी स्लम कॉलोनी धारावी के नवीकरण के लिए किस कंपनी ने बोली जीती है, बताइए फटाफट क्या हो जाएगा। अडानी ग्रुप्स, अडानी ग्रुप्स हो जाएगा। पूजा कुमारी जी टाटा, सुमित जी टाटा बता रहे हैं, विवेक यादव टाटा, प्रिया, शशिमाला यादव, जूही, रश्मि, क्या हो जाएगा बोलिए फटाफट जवाब दीजिए। डी डी सी क्या हो जाएगा बोलिए? अडानी, अडानी हो जाएगा, अडानी ग्रुप्स। चलिए जवाब इसका हो जाएगा ए। जो बच्चा लाइक नहीं कर रहा है वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिए, और जो बच्चा चैनल पे नया है उस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और एक बार सारे के सारे क्लास के लिंक को कॉपी करके जितने भी आपके स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स हैं उनमें जरूर शेयर कीजिए। यार अड़सठ सत्तर बच्चे हैं कम से कम, यार इतनी मेहनत से कंटेंट लाया हूं, ये अड़सठ सत्तर बच्चों वाला कंटेंट नहीं है यार, कम से कम पांच सौ बच्चे लाओ, शेयर करो थोड़ा, बस शेयर ही करने के लिए तो बोल रहा हूं, ठीक है। जवाब इसका क्या हो जाएगा? अडानी। सौरभ, अमरजीत, सोनी, मुकेश, ए के अमरजीत, रश्मि, और विजय, पलक, गोदा, प्रिया, विवेक यादव, ठीक है। क्वेश्चन देख के जाने का मन नहीं करता, चलिए अच्छी बात है।
तो एशिया की दूसरी सबसे बड़ी स्लम कॉलोनी धारावी के नवीकरण के लिए आपके रिसेंटली आपके अडानी ग्रुप ने यह बोली जीती है। अब आइए जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल में। यह देखिए धारावी, यह एशिया की दूसरी सबसे बड़ी स्लम कॉलोनी आपको नजर आ जाएगी। तो गौतम अडानी ने नेतृत्व वाली अडानी प्रॉपर्टीज ने एशिया की दूसरी सबसे बड़ी स्लम कॉलोनी धारावी के नवीकरण के लिए बोली जीती है और महाराष्ट्र सरकार के अधिकारियों ने धारावी पुनर्विकास योजना के लिए वित्तीय बोली खोली और भारत में सबसे बड़ी पुनर्विकास परियोजना में से एक है अडानी ग्रुप्स और डीएलएफ और श्री नमन डेवलपर अन्य दो बोलीदाता थे जिन्होंने प्रतिस्पर्धा की थी, लेकिन एट द एंड अपने अडानी भाई इस बोली को जीत जाते हैं। ठीक है, अब इसके नवीकरण की बात की जा रही है जो कि धारावी एशिया का दूसरा सबसे बड़ा स्लम और भारत का सबसे बड़ा स्लम आपको देखने को मिलता है। क्लियर है? यह, यह आपके क्वेश्चन है नवंबर महीने का। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन अभी रिसेंटली न्यूज में थी आपकी अपने सदस्यों को लेकर के, तो आपको दोस्तों जवाब देना है union public service commission can have a maximum of how many members. संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? क्या ये 5 हैं, 8 हैं, 10 हैं, 12 हैं या फिर E none of the above more than above. बताइए दोस्तों क्या हो जाएगा इस प्रश्न का उत्तर। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? 5, 8, 10, 12 या फिर E none of the above more than above. बोले फटाफट क्या हो जाएगा? सर क्लास छोड़कर जाना नहीं चाह रहे हैं, आज संडे थी, थोड़ा बाहर खाने का प्लान है, बता देते तो कितने बजे तक होगी क्लास? ये वाली आ, ये वाली क्लास एक घंटे, 1 आवर और एक घंटे और 1 आवर मोर, जितने देर में करंट अफेयर, जितने देर में आप लोग थक जाइए। चलिए इतना मैं बोलता हूं, जितने देर में आप लोग थक जाइए, बोले कि सर अब हो गया, उस, उसी टाइम मैं क्लास को खत्म कर दूंगा। ठीक है, चलिए जवाब इसका हो जाएगा 10, C is the right answer. जवाब इसका हो जाएगा 10, 10 इज द राइट आंसर। तो संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी का अध्यक्ष एक अध्यक्ष होता है और इसमें अधिकतम 10 सदस्य होते हैं और पूर्व स्वास्थ्य सचिव प्रीति सूदन को संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य नियुक्त किया गया, अभी इसीलिए आपके न्यूज में थे। तो अभी आप ध्यान रखिएगा कि पूर्व स्वास्थ्य सचिव प्रीति सूदन को अभी रिसेंटली लोक सेवा आयोग यूपीएससी का सदस्य नियुक्त किया गया है, जो कि जुलाई 2022 में स्वास्थ्य सचिव के रूप में सेवानिवृत्त हुई थी और अभी रिसेंटली उनको यूपीएससी के जो 10 चेयरमैन, जो, जो आपके यूपीएससी के 10 सदस्य होते हैं एडिशनल सदस्य, उनमें इनको रखा गया है। तो इसीलिए यह क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में यहां से प्रश्न आपके बन सकते हैं। तो यहां तक सबको पॉइंट्स क्लियर है? यहां तक बताइएगा सबको पॉइंट्स क्लियर है?
चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा क्या है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है भाई। अगला क्वेश्चन हमारा यह है कि किस राज्य ने अपने जीएसडीपी को दोगुना करने के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रबंधन सलाहकार मैकिन्से को काम पर रखा है? Which state has hired management consultancy McKinsey to achieve the target of doubling its GSDP? Karnataka, Uttar Pradesh, Orissa, Telangana या फिर E none of the above, more than above. किस राज्य ने अपने जीएसडीपी को दोगुना करने के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रबंधक सलाहकार मैकिन्से को काम पर रखा है? कर्नाटका, उत्तराखंड, उड़ीसा, तेलंगाना या फिर E none of the above, more than above. बोले फटाफट क्या हो जाएगा दोस्तों? उड़ीसा हो जाएगा। उड़ीसा। पूरा आपके प्रतिभा बताइए क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर बताइए। ए, ए हो जाएगा, ए। तो जवाब इसका हो जाएगा आपके B, Uttarakhand. Uttarakhand is the right answer. और आप लोगों को बताना चाहूंगा कि अभी आपके रिसेंटली क्या हुआ है कि उत्तराखंड ने अपने पांच वर्षों में सकल राज्य घरेलू उत्पादन, जिसको हम लोग एस जीडीपी बोलते हैं, स्टेट जीडीपी हम लोग बोलते हैं इसको, स्टेट ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसको दोगुना करने के लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद करने के लिए एक वैश्विक प्रबंधन सलाहकार आपके मैकिन्से को काम पर रखा है। और राज्य को अगले पांच वर्षों में पंद्रह सीजीएसपी को हासिल करने के लिए जीएसडीपी को दो दशमलव सात तीन लाख करोड़ से बढ़ा करके पांच दशमलव पांच लाख करोड़ करने का लक्ष्य लिया गया है। और मैकिन्से ने सशक्त उत्तराखंड मिशन के तहत राज्य सरकार के साथ दो साल का समझौता किया गया है ताकि उसके आपके स्टेट जीडीपी को बढ़ाया जा सके। क्लियर है? चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किस देश ने चंद्रमा अंतरिक्ष यान को चलाने के लिए भाप का सफलतापूर्वक उपयोग किया है? Which country has successfully used to steam to propel moon spacecraft? किस देश ने चंद्रमा अंतरिक्ष यान को चलाने के लिए भाप का सफलतापूर्वक उपयोग किया है? यूएसए, संयुक्त राज्य अमीरात, या फिर जापान, या फिर आपका चीन, या फिर आपका उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। आपको बताना है। Which country has successfully used steam to propel a moon spacecraft? USA, UAE, Japan, China या फिर E none of the above, more than above. बोलिए फटाफट क्या हो जाएगा, बोलिए क्या हो जाएगा? ज्योति एंड अमित सिस क्या हो जाएगा बताइए। सोनी पाठक जी, रासमी जी बताइए क्या हो जाएगा दोस्तों, यूएई, यूएई, आप लोग रोज करंट अफेयर्स करने आया करें भैया। जवाब क्या हो जाएगा बोलो फटाफट, क्या हो जाएगा? चाइना, सब गलत, सब गलत, सब गलत, सब गलत हो गए। जवाब इसका हो जाएगा जापान। याद रखिएगा किस देश ने चंद्रमा अंतरिक्ष यान को चलाने के लिए भाप का सफलतापूर्वक प्रयोग किया है, तो इसका जवाब दोस्तों हो जाएगा आपका जापान। तो जापान ने अभी रिसेंटली क्या किया है, तो जापान ने किस देश ने चंद्रमा अंतरिक्ष यान को चलाने के लिए भाप का सफलतापूर्वक उपयोग किया है, तो इसका सही जवाब आपके हो जाएगा Japan. Japan is the right answer. ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं अब। तो जापान की अंतरिक्ष एजेंसी जाक्सा, जापान की अंतरिक्ष एजेंसी का क्या नाम है, तो जाक्सा। जाक्सा ने घोषणा की है कि उसे अपने अंतरिक्ष यान को चलाने के लिए भाप का सफलतापूर्वक उपयोग किया गया है, जिसे नासा के ओरियन, ध्यान रखिए, जिसे नासा के आपके ओरियन अंतरिक्ष यान पर पेलोडो में से एक के रूप में लॉन्च किया गया था। और जाक्सा के अनुसार यह जल आपके प्रमोबक प्रौद्योगिक प्रणाली का उपयोग किया गया है, जिसमें आपके पृथ्वी कक्ष से पूरे दुनिया का पहला सफल कक्षा नियंत्रण किया गया है। और रिसेंटली जापान ने, जापानीज लोग भी बहुत आगे जा रहे हैं, हम लोग कब आगे जाएंगे भैया? जाक्सा यानी कि जापान एरोनॉटिकल स्पेस एजेंसी जो है, इसने आपके भाप से चंद्रमा तक जाने वाले का सफल परीक्षण किया, तो जवाब इसका हो जाएगा जापान। आइए अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा यह है, ठीक है, कि भाई हॉर्नबिल महोत्सव किस भारतीय राज्य का प्रमुख सांस्कृतिक कार्यक्रम है? Hornbill festival is the flagship culture event of which Indian state? Assam, Nagaland, Sikkim, Arunachal Pradesh या फिर E none of the above, more than above. बोले फटाफट। अगर मैं आपसे पूछूं कि हॉर्नबिल महोत्सव किस भारतीय राज्य का प्रमुख सांस्कृतिक कार्यक्रम है? आसाम, नागालैंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। बोले फटाफट, बताइए क्या हो जाएगा? नागालैंड, मनोहर, पलक, विवेक, सुमित, बताइए क्या हो जाएगा? सौरभ, स्काईराज, नुपुर, एके, सुमित, ज्योति, मुकेश कुमार। तो हॉर्नबिल महोत्सव जो है किस भारतीय राज्य का मुख्य सांस्कृतिक कार्यक्रम है? तो जवाब इसका हो जाएगा Nagaland. Nagaland is the right answer. Nagaland इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और हॉर्नबिल जो है ये आप स्टेटहुड फेस्टिवल है और नागालैंड का हॉर्नबिल महोत्सव, जिसे उत्सवों का त्योहार भी कहा जाता है, नागालैंड की समृद्ध संस्कृति को प्रदर्शित करता है। और भारत ने 1 दिसंबर 2022 को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण की और नागालैंड में उसी दिन उसी दिन 23वां हॉर्नबिल महोत्सव 2022 की भी शुरुआत हुई है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत ने ग्रहण की है और भारत के 100 हेरिटेज साइट में अभी रिसेंटली क्या किया गया है कि भारत के 100 हेरिटेज साइट को लाइट अप किया गया है जी ट्वेंटी के साथ साथ। और भारत ने 1 दिसंबर 2022।
को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण की है और नागालैंड में उसी दिन तेईसवां हॉर्नबिल महोत्सव 2022 को शुरू किया गया है। और यह अंतर जनजातीय संपर्क को प्रोत्साहित करने और नागालैंड की संस्कृति विरासत को बढ़ावा देने के लिए नागालैंड सरकार द्वारा आयोजित किया जाता है। और हॉर्नबिल नागालैंड का एक सांस्कृतिक प्रतीक भारतीय उपमहाद्वीप और दक्षिण पूर्व एशिया में पाया जाता है। तो याद रखिएगा, यह अंतर जनजातीय संपर्क को प्रोत्साहित करने और नागालैंड की सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देने के लिए नागालैंड सरकार ने द्वारा आयोजित किया जाता है। और रिसेंटली आपके फर्स्ट ऑफ दिसंबर को यह हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है आपके कहां पे दोस्तों, तो यह आपके नागालैंड में आपके शुरू किया गया है। याद रखिएगा दोस्तों, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? इतना पढ़ने लगी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अग्नि योद्धा भारत और किस देश के बीच आयोजित एक द्विपक्षीय रक्षा अभ्यास है? Agni warrior is a bilateral defence exercise held between India and which country? अगर मैं आपसे पूछूं कि अग्नि योद्धा जो है भारत और किस देश के बीच आयोजित एक द्विपक्षीय रक्षा अभ्यास है, क्या ये यूएसए है, क्या ये फ्रांस है, क्या ये सिंगापुर है, क्या ये श्रीलंका है, या फिर E none of the above more than above. अगर मैं आपसे पूछूं अग्नि योद्धा भारत और किस देश के बीच आयोजित एक द्विपक्षीय रक्षा अभ्यास है, यूएसए, फ्रांस, सिंगापुर, श्रीलंका या फिर E none of the above more than above. बताइए फटाफट क्या हो जाए दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर। अगर मैं आपसे पूछूं कि अग्नि योद्धा भारत और किस देश के बीच आयोजित एक द्विपक्षीय रक्षा अभ्यास है, तो आपका जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? चलिए फटाफट बताइए। अग्नि योद्धा भारत और किस देश के बीच आयोजित एक द्विपक्षीय रक्षा अभ्यास है? बोलिए फटाफट क्या हो जाएगा? सिंगापुर, सिंगापुर। बोलिए क्या हो जाएगा? सब गलत, सब गलत। बताइए फटाफट क्या हो जाएगा? सिंगापुर हो जाएगा, पक्का सिंगापुर हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब इसका हो जाएगा Singapore. Singapore is the right answer. तो अग्नि वॉरियर जो है यह आपके सिंगापुर और भारत के बीच में एक बारहवां संस्करण है। सिंगापुर और भारतीय सेना के बीच एक द्विपक्षीय अभ्यास आपके देवालाली यानी कि आपके देवलाली महाराष्ट्र में संपन्न हुआ है। और मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि यह जो आपके मिलिट्री एक्सरसाइजेज होते हैं यह आपके क्यों होते हैं, क्योंकि बेसिकली दो देशों के बीच में आपसी संबंध को बढ़ाने के लिए और अभ्यास अग्नि वॉरियर संयुक्त गोलाबारी आयोजन निष्पाद और नई पीढ़ी के आपके आर्टिलरी उपकरण का उपयोग शामिल है। और अभ्यास के अंतिम चरण में स्वदेशी रूप से निर्मित आपके आर्टिलरी गन और आपके हाविजर तोपों के ने भी भाग लिया है। और रिसेंटली आपके जो अग्नि योद्धा अभ्यास है इसका बारहवां संस्करण जो है, बारहवां एडिशन जो है यह आपके महाराष्ट्र के देवावली में संपन्न हुआ है। इसको आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने यह रहा, ठीक है।
अगला प्रश्न दोस्तों आपके सामने यह रहा कि भारत ने अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन आईएमओ की राजनीतिक योजना में डिजिटीकरण को शामिल करने के लिए किस देश को प्रस्तावना किया है? India supported the proposal of which country to include a digitalisation in the International Maritime Organisation IMO strategic plan? USA, Russia, UAE, South Africa या फिर E none of the above, more than above. तो भारत ने अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन आईएमओ को राजनीतिक योजना में डिजिटलीकरण को शामिल करने के लिए किस देश के प्रस्ताव को समर्थन दिया है? यूएसए, बताइए फटाफट। आईएमओ की राजनीतिक योजना में डिजिटलाइजेशन को शामिल करने के लिए किस देश के प्रस्तावों का समर्थन किया है? बताइए फटाफट, क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर? बोलिए क्या हो जाएगा? सर कभी-कभी सर आमिर खान बन जाते हैं और बन के फिर फंसा देते हैं। बताइए फटाफट। <laughs> अच्छा क्या हो जाएगा बोलिए। शशिमाला जी सी, यूएई, यूएई ज्यादातर रुझान यूएई की तरफ है। सुमित, गोधा, प्रिया, निकी, पलक, सौरभ, दिलसाद, राहुल, सौरभ, रेयांश, राहुल, प्रिया, सौरभ, यूएई, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर आपके क्या हो जाएगा? इस प्रश्न का सही उत्तर आपके हो जाएगा यूएई, यानी कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए जानते हैं इस प्रश्न के अंदर डिटेलिंग से। तो भारत ने अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन आईएमओ, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन की अगली आपके राजनीतिक योजना में डिजिटीकरण के तत्व को शामिल करने के यूएई के प्रस्ताव का समर्थन किया है और यूएई ने समुद्री उद्योगों में आने वाली नियामक बाधाओं को हल करने के मदद करने के लिए ध्यान रखिएगा डिजिटीकरण पहल के तहत एक हिस्से के रूप में एक समुद्री एकल खिड़की प्रणाली को अपनाने का भी प्रस्ताव दिया है। और यह बंदरगाह आपके नौवहन और ध्यान रखिएगा इसका सही उत्तर आपके हो जाएगा, यह बंदरगाह आपके क्या हो जाएगा, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय एमओपीएसडब्ल्यू द्वारा घोषित किया गया है। तो whenever the question is asked like India supported the proposal of which country to include a digitalisation in International Maritime Organisation IMO, तो इसका जवाब आपके हो जाएगा यूएई। याद रखिएगा बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में यहां से नवंबर महीने का एक क्वेश्चन है। ठीक है, क्लियर है दोस्तों, यहां तक सबको पॉइंट्स क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हॉर्नबिल फेस्टिवल किस भारतीय राज्य का प्रमुख सांस्कृतिक कार्यक्रम है? अभी जस्ट मैंने आपको बताया था, तो मुझे नहीं लगता इसमें 100% के लिए जाइए सब लोग, 100% के लिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि हॉर्नबिल फेस्टिवल किस भारतीय राज्य का प्रमुख सांस्कृतिक कार्यक्रम है, क्या ये असम है, नागालैंड है, सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश है या फिर E none of the above, more than above? 100% के लिए बिल्कुल। एक दिसंबर, एक दिसंबर जिस दिन भारत को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भी मिली है, उसी दिन आपके एक दिसंबर के दिन नागालैंड में आपके हॉर्नबिल फेस्टिवल का शुभारंभ किया गया है, जो कि यहाँ का एक लोकल फेस्टिवल आपको देखने को मिलता है। ठीक है, तो नागालैंड का हॉर्नबिल महोत्सव, जिसे उत्सवों का त्योहार भी कहा जाता है, नागालैंड की समृद्ध संस्कृति को प्रदर्शित करता है। और भारत ने एक दिसंबर 2022 को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण की है और नागालैंड में उसी दिन आपका तेईसवां हॉर्नबिल फेस्टिवल भी शुरू हुआ है। यह अंतर जनजातीय संपर्क को प्रोत्साहित करना, यानी कि इसमें जितने भी आपके जनजाति हैं वो सारे आते हैं और आपस में एक कल्चरली प्रोग्राम होता है और अंतरजातीय सबके बीच में होता है। और हॉर्नबिल जो है नागालैंड का सांस्कृतिक प्रतीक भी है और भारतीय उपमहाद्वीप और दक्षिण पूर्व एशिया में पाए जाने वाला एक आपका, मतलब ये कह सकते हैं कि भाई एक पूर्व एशिया में पाया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। हॉर्नबिल एक पक्षी है और उसी के नाम पे हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में आपके सेलिब्रेट किया जाता है। क्लियर है? चलिए अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत ने अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन आईएमओ की, ये तो क्वेश्चन हो ही गया, इसका यूएई हो जाए, तो क्वेश्चन अभी जस्ट हो गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन आपका हो गया था। अब आइए एक और इंफॉर्मेशन आपको बता, अभी और क्वेश्चन है, जाइएगा मत, अभी और क्वेश्चन है। पांच दिसंबर से आपका बीपीएससी का लोकनायक बैच शुरू हो रहा है। इसके अलावा अगर आप सिविल कोड की तैयारी करते हैं तो 3.0 यानी कि तीसरा बैच आपका सिविल कोड का 20 दिसंबर से शुरू होने जा रहा है। तो दोनों में से आप कोई भी बैच को अगर इनरोल करना चाहे, अगर आप बीपीएससी की तैयारी करते हैं तो बीपीएससी के या फिर सिविल कोड की तैयारी करते हैं तो दोनों में से कोई भी इनरोल कर सकते हैं। इसके लिए आपको adda247 ऐप को डाउनलोड करना है। ऐप को डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे बिहार सेलेक्ट कर लेना है, अपना नाम नंबर डाल के स्टोर पे आना भी। और क्वेश्चन है, जाइएगा मत। बिहार पीएससी, अगर बीपीएससी की आप तैयारी करते हैं तो आखिरी मौका है आपके लिए, बीपीएससी का एग्जाम लाइंड अप है। और बिहार सिविल कोर्ट, अगर आप बिहार सिविल कोर्ट एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो उसके लिए है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, लोकनायक बैच, लोकनायक बैच अगर बीपीएससी का है, इसके फी आपको नजर आएगी नौ हजार नौ सौ निन्यानवे। मुझे पता है यह फी बहुत ही ज्यादा है, लेकिन चिंता मत कीजिए, आदित्य सर भी आपके तरह ही संघर्ष करके यहाँ तक पहुंचे हैं, तो उनको पता है संघर्ष की कीमत क्या होती है। और जब आप स्टूडेंट लाइफ में रहते तो ये रकम बहुत ही ज्यादा होती है, तो चिंता मत कीजिएगा। वाई छह सौ चौवालीस याद रखिएगा, वाई छह सौ चौवालीस या कोड लगाती बीपीएससी की फी जो है अब आपका सपना बीपीएससी का वह पूरा होगा केवल और केवल दो हजार एक सौ निन्यानवे में। तो वाई छह सौ चौवालीस कोड आप लगा के बीपीएससी का बैच ले सकते हैं। इसके अलावा सिविल कोड, सिविल कोड का बैच भी आप वाई छह सौ चौवालीस लगाइएगा और प्यून का बैच आपको मिल जाएगा सेवन सेवन नाइन में केवल, और, और आपके क्लर्क स्टेनोग्राफर का बैच मिल जाएगा एट सेवन नाइन, और चारों का अगर कंबाइंड आप लेना चाहते हैं तो तक, तकरीबन आपको बारह सौ। तो कोई भी अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना हो तो वाई छह सौ चौवालीस कोड आप लोग को इस्तेमाल करना है और इस बैच को लेना है। लोकनायक पांच दिसंबर से शुरू हो रहा है, आखिरी मौका है, जल्द से जल्द आइए इस बैच में इनरोल कीजिए खुद को और बता दीजिए आने वाला वक्त आपका है। याद रखिएगा, मुझे पता है आप सबके लिए पैसे बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए हमने इतना कम फी रखा है, क्योंकि हमारी भी कुछ कॉस्टिंग होती है। हम इस डिजिटल बोर्ड पे क्लास लेते हैं, इसमें इलेक्ट्रिसिटी होता है, टीम पीसीआर होती है, हम सबको भी अपना घर चलाना होता है, इसलिए हमने एक नॉमिनल चार्ज रखा है। Eight seventy nine, seven seventy nine civil court के लिए कुछ भी नहीं है और दो हजार रुपए बीपीएससी के लिए कुछ भी नहीं है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हमारा क्या है? तो आईआईटी मद्रास ने यूएन, आईआईटी मद्रास ने, ध्यान रखिए, आईआईटी मद्रास ने partner with which country to launch centre for emergency to work UN SDGP, यानी कि आईआईटी मद्रास ने यूएन आपके एसडीपी, एसडीपी क्या हो गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पर काम करने के लिए सेंटर फॉर एनर्जी लॉन्च करने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? आईआईटी मद्रास ने अभी कौन से देश के साथ समझौता किया है? यूएन एसडीजी, एसडीजी मतलब क्या हो गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो होता है यह बेसिकली आपके होता है कि हमें क्या टारगेट्स करना चाहिए एक सस्टेन करने के लिए जिंदगी को। तो बताइए फटाफट क्या हो जाएगा, यूएसए के साथ किया है, सिंगापुर के साथ किया है, ऑस्ट्रेलिया के साथ, जर्मनी के साथ, या फिर ई आपका none of the above more than above. बताइए अगर मैं आपसे पूछूं कि आईआईटी मद्रास ने यूएनएसडीजी पर काम करने के लिए सेंटर फॉर एक्सीलेंस के तहत कौन से देश के साथ ये किया, तो बताइए क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर? सी, सी, सी हो जाएगा, सी ऑस्ट्रेलिया। ज्यादातर लोग ऑस्ट्रेलिया बोल रहे हैं, बहुत सही। तो जवाब हो जाएगा ज्यादातर लोग ऑस्ट्रेलिया बोले तो Australia is the right answer. IIT Madras ने यूएनएसडीजी पर काम करने के लिए सेंटर फॉर एनर्जी लॉन्च करने के लिए आपके जिस देश के साथ साझेदारी की है वह है आपके Australia. Australia is the right answer. Australia इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो भारतीय प्रौद्योगिक संस्थान जिसको हम लोग आईआईटी कहते हैं, Indian Institute of Technology Madras ने ऑस्ट्रेलिया भारत ऊर्जा केंद्र एआईसी लॉन्च करने के लिए ऑस्ट्रेलिया विश्वविद्यालय के साथ साझेदारी कर रहा है और आईआईटी मद्रास और ऑस्ट्रेलिया में आपके डिकिन विश्वविद्यालय केंद्र का नेतृत्व कर रहा है, जिसका उद्देश्य आपके संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्य जिसको हम लोग एसडीजी पर काम करना है, इसका उद्देश्य ऊर्जा क्षेत्र के दोनों क्षेत्रों के विश्वविद्यालय, अनुसंधान संस्थानों और उद्योगों के बीच सहयोग को बढ़ावा देना होता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर आपके हो जाएगा क्या दोस्तों? इस प्रश्न का सही उत्तर आपके हो जाएगा Australia. Australia is the right answer. अब आइए आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। India provided a financial assistance of USD 10 million to which country in December 2022 to tackle economic challenge? यानी कि भारत ने आर्थिक चुनौतियों से निपटने के लिए दिसंबर 2022 में 10 मिलियन अमेरिकी डॉलर को वित्तीय सहायता प्रदान की है कौन से देश को? आप लोग को दोस्तों जवाब देना है, ठीक है। आप लोग को मैं, मैं यार दरभंगा जिले से ताल्लुकात रखता हूं, दरभंगा जिले से ताल्लुकात रखता हूं। बताइए भारत ने आर्थिक चुनौतियों से निपटने के लिए किस देश को दिसंबर 2022 में 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय सहायता प्रदान की? भारत ने वित्तीय सहायता, फाइनेंशियल एड दिया, मदद दिया किसको? क्या अफगानिस्तान है, मालदीव्स है, ईरान है, मेडागास्कर है, या फिर E none of the above more than above. बताइए क्या हो जाएगा दोस्तों?
सुधांशु नाम ही था, बताइए फटाफट क्या हो जाएगा? Maldives, Maldives, B B B, Jyoti Singh, क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका जवाब हो जाएगा आपका Maldives. Maldives is the right answer. तो भारत ने अभी रिसेंटली क्या किया है दोस्तों, तो अब, अब तो आपके वित्तीय संकट से, यानी कि भारत ने आर्थिक चुनौतियों से निपटने के लिए दिसंबर 2022 में 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर का वित्तीय सहायता प्रदान किया है। किसको दोस्तों? तो मालदीव्स को। याद रखिएगा दोस्तों, डायरेक्टली आपके एग्जाम में क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं। तो भारत ने मालदीव सरकार को देश के सामने आने वाली आर्थिक चुनौतियों से निपटने के लिए मदद के लिए 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय सहायता प्रदान की है। और मालदीव सरकार को 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय सहायता भारतीय स्टेट बैंक माले द्वारा मालदीव के सरकारी घरेलू ट्रेजरी ब्रांड में सदस्यता के माध्यम से प्रदान की जाएगी। और भारत यह मदद करने के लिए आया है और 100 मिलियन, याद रखिएगा 100 मिलियन यूएस डॉलर की मदद करेगा किसको? मालदीव्स को। मालदीव्स जो है दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा, मालदीव्स की राजधानी माले हो जाएगी। इसके अलावा ईरान की राजधानी तेहरान हो जाएगी, अफगानिस्तान की राजधानी काबुल हो जाएगी। मेडागास्कर जो है आपके इंडियन ओशन का यानी कि हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप अगर कोई आपसे पूछे तो आप लोग को दोस्तों जवाब देना मेडागास्कर, और सबसे छोटा द्वीप अगर कोई आपसे पूछे तो आपको जवाब देना है मालदीव्स। हिंद महासागर का सबसे छोटा द्वीप मालदीव्स, सबसे बड़ा द्वीप मेडागास्कर। मेडागास्कर कौन से महादेश में आता है? तो मेडागास्कर दोस्तों आपके आ जाता है अफ्रीका महादेश में। याद रखिएगा अफ्रीका महादेश में आपको मेडागास्कर नजर आ जाएगा। क्लियर है? चलिए चलिए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा यह कह रहा है कि भैया किस भारतीय राज्य ने प्रसून जोशी को, इसके अलावा भाई लोग, इसके अलावा एक और चीज सुन लीजिए सब लोग, इसके अलावा क्या आप लोग को बताना चाहूंगा मैं कि भाई अभी तो मान के चलिए आपका ये है, इसके अलावा एक और गुड न्यूज आप लोग के लिए बताता हूं, बहुत ही बढ़िया शानदार न्यूज है आज। आज आप लोग को बहुत शानदार न्यूज एक देने वाला हूं मैं। न्यूज ये है दोस्तों कि आपको बेसिकली कितने बजे, तो एक बजे, एक बजे से आज आपके लिए लगा है बीपीएससी का मैराथन। एक बजे से दोस्तों आपके लिए लगा है बीपीएससी का मैराथन एक बजे से, ठीक है। उसमें हम लोग बिहार स्पेशल यानी कि बिहार स्पेशल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। एक बजे आप लोग आना मत भूलिएगा, एक बजे बिहार स्पेशल, बिहार जीके, बिहार जीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे, ठीक है। पूरे के पूरे बिहार हिस्ट्री, बिहार जीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को याद रखिएगा। और क्लास आपके दो तीन घंटे ये भी चलेगी। किस भारतीय राज्य ने प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नामित किया है? Which Indian state had named Prasoon Joshi as its brand ambassador? Gujarat, Assam, Uttarakhand, Bihar या फिर E none of the above, more than above. बताइए क्या हो जाएगा? बोलिए दोस्तों क्या हो जाएगा, बताइए फटाफट क्या हो जाएगा। एक बजे, ओके, हाँ बिल्कुल एक बजे आ जाइएगा। तो किस भारतीय राज्य ने प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नामित किया है? अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन सा ऐसा राज्य है जिसने आपके प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, बताइए किस भारतीय राज्य ने प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नामित किया है? सी, सी हो जाएगा, यूके, सी।
बोले फटाफट क्या हो जाएगा दोस्तों? प्रसून जोशी को बताइए फटाफट। यूके, यूके हो जाएगा, उत्तराखंड, बिल्कुल सही, सही जवाब इसका हो जाएगा Uttarakhand. Uttarakhand is the right answer. और प्रसून जोशी को बेसिकली उत्तराखंड सरकार ने प्रसून जोशी को राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नामित किया है। वह उत्तराखंड के मूल निवासी और भारतीय विज्ञापन और मीडिया उद्योग के एक प्रमुख सदस्य आपको देखने को मिलेंगे प्रसून जोशी। और इस महीने के शुरुआत में राज्य ने कला, साहित्य, संस्कृति और विज्ञापन में उनके योगदान के लिए उत्तराखंड गौरव सम्मान प्रदान उनको किया है। कुपोषण, पोलियो उन्मूलन, महिला शक्तिकरण यानी कि वुमेन एम्पावरमेंट, छात्र, छात्र आत्महत्या और स्वच्छ भारत अभियान पर उनके अभियान लोकप्रिय रहे हैं। और इसीलिए प्रसून जोशी जो कि एक जाने माने चेहरे हैं आपके मीडिया उद्योग के, विज्ञापन उद्योग के, उनको उत्तराखंड सरकार ने क्या बनाया है, अपने राज्य का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है सर, आप आगे में मत आइए। अच्छा ठीक है, आगे में मत आएंगे। अगला प्रश्न, विश्व एड्स दिवस 2022 की थीम क्या थी? विश्व एड्स दिवस, वर्ल्ड एड्स डे, ठीक है, इसकी थीम क्या है? Leaving no one behind, equalise, emphasise, inclusion of AIDS survivor, या फिर none of the above, more than above. विश्व एड्स दिवस यानी कि विश्व एड्स दिवस 2022 की आपकी थीम क्या है, बताइए, बोलिए। अगर मैं आपको बोलूं विश्व एड्स दिवस की थीम क्या है, बताइए, सारे लोग जवाब देंगे, बोलिए फटाफट। सी, सी हो जाएगा, डी हो जाएगा, बोलिए फटाफट क्या हो जाएगा। इंग्लिश वाला नाम देखिएगा, हिंदी वाला नाम तो गूगल ट्रांसलेशन का गड़बड़ हो गया है। इंग्लिश वाला नाम देखिएगा, leaving no one behind, equalise, emphasise, inclusion of AIDS survival. Hindi वाला तो आपका ट्रांसलेट हो गया इसलिए गड़बड़ हो गया। बताइए, सी हो जाएगा, सी हो जाएगा, नहीं भैया, इसका जवाब हो जाएगा B, B is the right answer. देखिए विश्व एड्स दिवस प्रत्येक साल हम लोग 1 दिसंबर को मनाते हैं। अब ये वर्ड आता होगा वर्ल्ड, कहीं कहीं आप देखते होगा वर्ल्ड, कहीं कहीं आप देखते होगा इंटरनेशनल, कहीं कहीं देखते होगा इंटरनेशनल। तो ये क्या होता है, नेशनल डे जब किसी एक कंट्री में वो दिवस मनाया जाता है उसको हम लोग कहते हैं नेशनल डे। जब वो दो या दो से अधिक देशों में वह दिवस मनाया जाता है उसको हम लोग कहते हैं इंटरनेशनल डे। जब वो पूरी की पूरी दुनिया में और यूएन द्वारा संचालित जितने भी देश है उन सब में जब वो मनाया जाता है उसको हम लोग कहते हैं वर्ल्ड डे। तो वर्ल्ड एड्स डे जो कि 1 दिसंबर को हम लोग मनाते हैं, इस बार की इसकी थीम क्या है? तो इस बार की इसकी थीम है इक्वलाइज। और आपके मानव, मानव आपके इम्यूनिटी वायरस सिंड्रोम जिसको एचआईवी कहते हैं, इसके संचरण, आपके नैदानिक परीक्षण, निवारण उपाय और उपाय उपचार विकल्पों के बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस, वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है। और वर्ल्ड एड्स डे 2022 का जो थीम है वह है समानता, इंग्लिश हिंदी में कह सकते हैं, इंग्लिश में इक्वलाइज। वैसे आप लोग इंग्लिश वाला याद कीजिएगा, एग्जाम में आपके इक्वलाइज, इक्वलाइज ऐसे लिखा जाएगा, इक्वलाइज ऐसे करके आपका आ जाएगा हिंदी में लिखा हुआ। तो इक्वलाइज इस बार की थीम आपको देखने को नजर आ जाएगी, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न, एक बार सब लोग वीडियो को लाइक करो यार, एक बार सब लोग वीडियो को लाइक करो और चैनल को कौन सब्सक्राइब करेगा? सारे लोग एक बार वीडियो को लाइक करो और चैनल को कौन सब्सक्राइब करेगा? अगला प्रश्न है, केंद्रीय दत्तक ग्रहण संसाधन प्राधिकरण सीएआरए द्वारा किस महीने को आपके दत्तक ग्रहण जागरूकता माह के रूप में मनाया गया है? Which month has been observed as the adoption awareness month by a central adoption resource authority? केंद्रीय दशक केंद्रीय दत्तक ग्रहण संसाधन प्राधिकरण सीएआरए द्वारा किस महीने को दत्तक ग्रहण जागरूकता माह के रूप में मनाया गया है? नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी। चलिए बताइए आप लोग, which month has been observed as a adoption awareness, uh, awareness month by a central adoption research authority CARA? बोलिए फटाफट क्या हो जाएगा? नवंबर, नवंबर नहीं नहीं, फिर से लाइक मत कीजिए, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है वो लोग लाइक करेंगे, ठीक है। और सारे लोग सेशन को भी शेयर कर देंगे, सारे लोग सेशन को भी शेयर कर देंगे भाई लोग, जितने भी लोग, लोग हो सेशन को सब लोग शेयर कर देंगे। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर आपके क्या हो जाएगा? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा नवंबर के महीने में। तो आइए अब जानते हैं इस प्रश्न के सही उत्तर के बारे में। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा नवंबर का महीना और central adoption resource authority ministry of women and child development के द्वारा किया गया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और central adoption resource authority CARA ने नवंबर में आपके एडॉप्शन अवेयरनेस मंथ मनाया है और आपके दत्तक ग्रहण जागरूकता माह के हिस्से के रूप में सीएआरए ने 10 राज्य उन्मुखीकरण कार्यक्रम 200 विशेष सोशल मीडिया अभियान आयोजित किए हैं और भावी दत्तक माता-पिता के साथ बैठकें आयोजित की है। और सीएआरए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय का एक आपके संविधिक निकाय आपको देखने को मिलता है। क्लियर है? चलिए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा शुरू की गई पेपरलेस एयरपोर्ट एंट्री सुविधा का नाम क्या है? अगर मैं आपसे पूछूं what is the name of the paperless airport entry facility launch by the civil aviation minister, आप लोग को बताना नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा शुरू की गई पेपरलेस एयरपोर्ट एंट्री सुविधा। आपको बत, मैं आपको बताना चाहूंगा कि अभी रिसेंटली भारत के तीन ऐसे एयरपोर्ट हैं जहां पे आपको पेपरलेस एंट्री की जाएगी। एक तो इंदिरा गांधी एयरपोर्ट जो कि आपके कहां पे है, जो कि आपके दिल्ली में है। दूसरा आपको मिलेगा कैंपागोरा एयरपोर्ट जो कि आपके कहां पे है, जो कि आपके बेंगलुरु में है। और तीसरा आपको मिलेगा दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट जो कि आपके वाराणसी में है। तो इन तीन एयरपोर्ट में बेसिकली पेपरलेस एंट्री की शुरुआत की गई। इसका नाम क्या रखा गया है? तेज यात्रा, डिजी यात्रा, भारत यात्रा या फिर आपके एविएशन यात्रा, एविएशन एनी टाइम, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। बताइए भारत या डीजी, बोलिए।
सना, राहुल, गोधा, जॉली, एके, रूपबंती, निकी यादव, भारत ही होगा? नहीं, जवाब इसका हो जाएगा DG Yatra. DG Yatra is the right answer. और मैं आपको बताना चाहूंगा डीजी यात्रा जो है, डीजी यात्रा पेपरलेस एयरपोर्ट एंट्री सुविधा देश के तीन हवाई अड्डों पर कारगर होगी, जिसमें दिल्ली का इंदिरा गांधी हवाई अड्डा, बेंगलुरु और वाराणसी हवाई अड्डा, बेंगलुरु का केम्पेगौड़ा हवाई अड्डा और वाराणसी का लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट। और चेहरे की पहचान तकनीकी आपके एफआरटी के आधार पर डीजी यात्रा का उद्देश्य हवाई अड्डों पर यात्रियों को निर्बाध और संपर्क रहित आपके प्रसंस्करण प्राप्त करना है। और मार्च 2023 तक चार और शहरों को जोड़ा जाएगा, हैदराबाद, कोलकाता, पुणे और विजयवाड़ा। इन चार शहरों को और जोड़ा जाएगा, बट फिलहाल के लिए तीन आपके एयरपोर्टों को जोड़ा गया है, जिसमें आपके पेपरलेस आपके एंट्री आपकी होगी, ठीक है, पेपरलेस एयरपोर्ट एंट्री। चलिए अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। पूर्व गरुड़ शक्ति भारत और किस देश के बीच आयोजित एक द्विपक्षीय अभ्यास है? Ex Garuda Shakti is a bilateral exercise held between India and which country? Singapore, Sri Lanka, Indonesia, France या फिर E none of the above, more than above. पूर्व गरुड़ शक्ति भारत और किस देश के बीच आयोजित एक द्विपक्षीय अभ्यास है? बताइए फटाफट क्या हो जाएगा। Good morning, good morning Mohammad Shadami ji, बोलिए। अंकित राजपूत बी बता रहे हैं, श्रीलंका। गरुड़ा है तो गरुड़ा कहाँ का है? तो गरुड़ा से आप लोग को याद रखना है, गरुड़ा सब जैसे ही आए वैसे ही आपको आंख बंद करके इंडोनेशिया टिक कर देना है, क्योंकि गरुड़ जो है इंडोनेशिया के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो सब न्यूज पेपर में क्यों नहीं देते हैं सर, ये खबर मेरे न्यूज पेपर में क्यों नहीं देते हैं? कौन से अखबार को आप पढ़ते हैं? अच्छे अखबार को पढ़िएगा तो जरूर आपके मिलेगा। जवाब इसका हो जाएगा इंडोनेशिया। याद रखिएगा एक्स गरुड़ा जो है भारतीय सेना इंटर आपके ऑपरेटिंग में सुधार के लिए नवंबर 2022 में पांच देशों के साथ द्विपक्षीय अभ्यास कर रही है। भारत यूएसए का अठारहवां संस्करण सेना बस युद्ध अभ्यास उत्तराखंड में है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा अन्य चल, चल रहे अभ्यास राजस्थान ऑस्ट्रेलिया के साथ आपके एक्स ऑर्थेंत्र देवावली सिंगापुर के साथ आपके एक्स अग्नियोद्ध मलेशिया के साथ आपके एक्स हरिमो शक्ति और इंडोनेशिया के साथ एक्स गरुड़ा शक्ति है। तो यह अभी आपके रिसेंटली नवंबर 2022 में कुछ मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हिंदुस्तान में उतना अच्छा पेपर नहीं है यार, हिंदी अखबार में मैं बहुत ही मतलब कि दुख के साथ करना पड़ता है कि हिंदी अखबार उतने अच्छे अखबार नहीं होते हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए अगला प्रश्न, भारत में सबसे बड़े योग केंद्र का निर्माण किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में मनतलई गांव में किया गया है? India biggest yoga centre has been constructed in village Mantalai in which state union territory? Bharat के सबसे बड़े योग केंद्र का निर्माण किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के मनतलई गांव में किया गया है? आसाम, जम्मू एंड कश्मीर, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश या फिर E none of the above, more than above. बताइए दोस्तों क्या हो जाएगा इस प्रश्न का सही उत्तर?
इंडोनेशिया, हर हर महादेव। <laughs> जवाब दीजिए क्या हो जाएगा? बी, जम्मू एंड कश्मीर, बिल्कुल सही। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर। तो भारत के सबसे बड़े योग केंद्र का निर्माण जो है वह आपके जम्मू एंड कश्मीर में आपके अभी रिसेंटली किया गया है। तो जवाब इसका हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर। और भारत का सबसे बड़ा योग केंद्र जो है शासित प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर के मनतलई गांव में बनाया गया है और गांव जो है आपके तावी नदी के किनारे तट पर अंतर्राष्ट्रीय योग केंद्र स्थापित करेगा। और केंद्रीय पंद्रह मंत्रालय ने केंद्र के निर्माण के लिए नौ हजार सात सौ बिरासी करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। तो इसीलिए यह आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आपके हो जाता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ। भारत ने किस देश के साथ इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम के लिए आर्थिक विकास सहयोग निधि ऋण समझौता पर हस्ताक्षर किया है? India sign Economic Development Corporation Fund loan agreement for intelligence transport system with which country? तो भारत ने किस देश के साथ इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम के लिए आर्थिक विकास सहयोग निधि पर समझौता किया है? क्या ये ऑस्ट्रेलिया है, क्या ये फ्रांस है, साउथ कोरिया है, स्वीडन है, या फिर E none of the above more than above? तो भारत ने किस देश के साथ इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम के लिए आर्थिक विकास आर्थिक विकास सहयोग निधि के ऋण पे समझौता किया है? बोलिए सर, इस क्वेश्चन में ही आंसर यूनियन टेरिटरी। बोलिए कोरिया। अच्छा, क्वेश्चन आंसर में ही था, यूनियन टेरिटरी मैंने बोला था। चलिए सही बात है, बोलिए फटाफट। महाकाल भक्त बहुत अच्छी बात है, आ गए तो बताइए क्या हो जाए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर आपके हो जाएगा दक्षिणी Korea, South Korea is the right answer. आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो भारत और दक्षिण कोरिया ने 245 अरब से अधिक कोरियाई वॉन के आर्थिक विकास सहयोग निधि ऋण से संबंध में व्यवस्था पर हस्ताक्षर किए हैं और यह समझौता दिल्ली के Nagpur Mumbai super communication expressway project पर आपके इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम की स्थापना के लिए दक्षिण कोरिया को 2016 में विकास सहयोग के लिए भारत के आधिकारिक विकास सहायता भागीदारी के रूप में नामित किया गया है। तो आपसे डायरेक्ट एग्जाम में एक प्रश्न बनेगा कि किस देश के साथ भारत ने आपके इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम के लिए आर्थिक विकास सहयोग निधि समझौता किया है, तो जवाब इसका हो जाएगा साउथ कोरिया, दक्षिण Korea is the right answer. ठीक है, इसके अलावा फिर से मैं आप लोग को बताना चाहूंगा, और भी प्रश्न है, इसके अलावा फिर से मैं आप लोग को बताना चाहूंगा भाई लोग जितने भी लोग हो ध्यान देना इस चीज को, बीपीएससी का बैच आपके 5 दिसंबर से शुरू हो रहा है, तो जिन भी बच्चों को एडमिशन लेना है, जिन भी बच्चों को बीपीएससी या क्लर्क में एडमिशन लेना है आपके सिविल कोर्ट में कोई भी एग्जाम में, वो आपके क्या करेगा, adda247 ऐप को डाउनलोड करेगा, यहाँ पे अपना नाम नंबर सब कुछ डालेगा। नाम नंबर डालने के बाद वहां पे क्या, यहाँ पे बिहार सेलेक्ट करेगा, स्टोर पे आएगा, स्टोर पे आने के बाद आप सिविल कोर्ट की तैयारी करना चाहते हो तो सिविल कोर्ट, बीपीएससी की बीपीएससी, बिहार पुलिस तो बिहार पुलिस, या कोई भी ऐसा एग्जाम जिसकी आप तैयारी करना चाहते हो उसको आप सिलेक्ट कीजिएगा। जैसे लोकनायक बैच, ये बीपीएससी का बैच है, इसकी फी है नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, लेकिन जैसे ही आप कोड लगा दीजिएगा वाई छह सौ चौवालीस, इस कोड को लगाते ही आपकी फी हो जाएगी दो हजार एक सौ निन्यानवे रुपए। याद रखिएगा, यह फी हमने इसलिए इतनी कम रखी क्योंकि हम चाहते हैं कि एक एक बच्चा बीपीएससी की तैयारी कर सके और आखिरी मौका है बीपीएससी की तैयारी के लिए, क्योंकि इसके बाद अब कोई बैच नहीं आने वाला है, क्योंकि एग्जाम जो है आपका अब शुरू होने वाला लाइंड अप है फरवरी महीने में। सिविल कोर्ट एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी आपको अपने आदित्य सर का कोड लगाना है वाई छह सौ चौवालीस। क्लर्क और स्टेनोग्राफर की फी एट सेवन नाइन, प्यून की फी हो जाएगी सेवन सेवन नाइन और चारों का कंबाइंड बैच का फी हो जाएगा आपके तकरीबन तेरह सौ रुपए। कोड क्या लगाइएगा, वाई छह सौ चौवालीस, आपको मिलेगा सतहत्तर परसेंट का डिस्काउंट। यह आपके अपने आदित्य सर का कोड है। अगर आपको मेरे कंटेंट पे यकीन हो, अगर आपको मुझ पे यकीन हो तो इस कोड का इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न दोस्तों क्या है, ठीक है, क्लास अभी चलेगी। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा क्या है कि भैया किस संस्थान ने state of global water resource 2021 जारी किया है? Which institute release the state of global water resource 2021? FAO, WMO, UNEP, UNFCCC या फिर E none of the above, more than above. बताइए दोस्तों क्या हो जाएगा? बिल्कुल रूपंती कुमारी जी, वाई छह सौ चौवालीस, बहुत अच्छा। बताइए आदित्य रंजन सर, नहीं आदित्य वैभव नाम है मेरा, आदित्य वैभव। बताइए फटाफट क्या हो जाएगा दोस्तों? Asmit Kumari, yes sir, yes sir, yes sir, बोलिए फटाफट, बोलो भाई, किस संस्थान ने state of global water resource 2021 जारी किया है? बताइए किस संस्थान ने state of global water resource 2021 जारी किया है? बोलिए। बी, बी, बी हो जाएगा, बी हो जाएगा। इसका सही जवाब आपके हो जाएगा क्या दोस्तों? तो डब्ल्यू एम ओ बिल्कुल सही जवाब है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा डब्ल्यू एम ओ। क्या है भैया डब्ल्यू एम ओ? तो विश्व मौसम वैज्ञानिक संगठन वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल आपके एजेंसी ऑर्गेनाइजेशन ने state of global water resource 2021 शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है और रिपोर्ट के अनुसार गंगा में उपलब्ध पानी की मात्रा और नदी बेसिन में भूजल की मात्रा 2002 और 2021 के बीच में काफी कम हो गई है और रिपोर्ट के अन्य वैश्विक हॉटस्पॉट को भी पहचानी गई है जो समान प्रवृत्ति दिखाई गई है। तो याद रखिएगा state of global water resource जो है इसको आपके अभी रिसेंटली किसने जारी किया है? तो डब्ल्यू एम ओ ने। याद रखिएगा वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल आपके ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। चलिए, डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट को बढ़ावा देने के लिए किस विभाग ने राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू किया है? Which department launch a national wide campaign for promotion of a digital life certificate? यानी कि डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट को बढ़ावा देने के लिए किस विभाग ने राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू किया है? Department of pension and pension welfare, department of health and family welfare, department of women and child welfare, department of economic welfare या फिर E none of the above more than above. बताइए फटाफट क्या हो जाएगा? कौन सी ऐसी संस्था है, कौन सा ऐसा आपके ये है जिसने डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट को बढ़ावा देने के लिए किस विभाग के राष्ट्रव्यापी अभियान की शुरुआत की है? बोलिए फटाफट।
बोलिए, सी हो जाएगा, सी ए क्या हो जाएगा? ए सी, महिला एवं बाल विकास, department of health and family welfare, नहीं, डिपार्टमेंट ऑफ पेंशन, याद रखिएगा, department of pension and pension welfare, pension और पेंशन भोगी कल्याण विभाग ने डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रव्यापी आंदोलन, राष्ट्रव्यापी आप समझिए अभियान शुरू किया है। अब आइए जानते हैं यह क्या है, डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट। तो दोस्तों इसमें क्या होगा, 2.6 करोड़ पेंशनर जो है हैव ऑलरेडी रजिस्टर हो चुके हैं इसके अंतर्गत, और पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग ने केंद्र सरकार के पेंशनरों के लिए डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट को बढ़ावा देने के लिए एक राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू किया है। और इस अभियान का उद्देश्य जो है आपके पारदर्शिता और उपयोग में आसानी सुनिश्चित करने के लिए फेस ऑथेंटिकेशन टेक्नोलॉजी और डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट डीएलसी के उपयोग को बढ़ावा देना है। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न दोस्तों हमारा आपके सामने यह रहा, ठीक है, कंफ्यूजन बहुत है, काहे कंफ्यूजन है इतना। अगला प्रश्न दोस्तों यह रहा, कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2022 का मेजबान है? Which state union territory is the host of international Gita Mahotsav 2022? यानी कि कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश अभी रिसेंटली आपके अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2022 हुआ था उसका मेजबान था? आंध्र प्रदेश, हरियाणा, तेलंगाना, केरला या फिर E none of the above more than above. बताइए, बोले सब लोग जवाब देंगे फटाफट, क्या हो जाएगा? बस दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं, बस तीन क्वेश्चन और बचे, उसके बाद आप लोग की छुट्टी। उसके बाद एक बजे मिलेंगे हम लोग, एक बजे आप लोग सारा आइएगा, जाइएगा, खाना पीना कीजिएगा, खाइएगा, और एक बजे आप लोग आइएगा बीपीएससी के लिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2022 का मेजबान है? बताइए फटाफट, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर? ई नहीं भाई, एक ई कैसे होगा? इसका सही जवाब आपके हो जाएगा हरियाणा। तो कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश का ये है, तो इसका जवाब हो जाएगा Haryana. Haryana is the right answer, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय द्रौपदी मुर्मू ने हरियाणा के कुरुक्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव आईजीएम 2022 का उद्घाटन किया है और इस वर्ष नेपाल भागीदारी देश है, जबकि मध्य प्रदेश इस आयोजन का भागीदार राज्य है। तो अभी इंटरनेशनल गीता महोत्सव इसका आपके पार्टनर स्टेट कौन सा है, तो मध्य प्रदेश इसका पार्टनर स्टेट है। इसके अलावा कोई अगर आपसे पूछे कि इसका बेसिकली सबसे इसका आपके पार्टनर कंट्री कौन सा है, तो पार्टनर कंट्री इसका आपके हो जाएगा नेपाल। नेपाल इसकी पार्टनर कंट्री यानी कि आपके भागीदार देश है और भागीदार राज्य इसका हो जाएगा मध्य प्रदेश। और राष्ट्रपति ने निरोगी हरियाणा एक स्वास्थ्य जांच योजना और आपके सार्वजनिक सड़क परिवहन सुविधाओं को ई टिकटिंग प्रणाली का भी शुभारंभ यहाँ पे आपके किया है। क्लियर है?
क्लियर है? चलिए सेकेंड लास्ट क्वेश्चन ये रहा आपका, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन आज का। भारत के विदेश सचिव 2022 तक कौन है? आप लोगों को बताना है who is the foreign secretary of India as of 2022? Vinay Mohan Kwatra या फिर रुचित्रा कंबोज या फिर आपके तरनजीत सिंह संधू, मंजीत सिंहपुर या फिर E none of the above more than above. तो भारत के विदेश सचिव 2022 तक कौन है? विनय मोहन कवात्रा, रुचित्रा कंबोज, तरनजीत सिंह संधू या मंजीत सिंहपुर? बताइए क्या हो जाएगा? फिर E none of the above more than above, बोलिए क्या हो जाएगा? सब लोग जवाब देंगे, क्या हो जाएगा? सब लोग एक बजे आइएगा ना क्लास में, एक बजे मुझे एक एक बच्चा चाहिए क्लास में, सब लोग आएगा ना एक बजे। बिहार स्पेशल, अपने राज्य के बारे में एमसीक्यू, अपने राज्य के बारे में बिहार स्पेशल से जुड़े हुए जितने भी आपके एमसीक्यू हैं, चाहे आपके बिहार एसआई में हो, चाहे बिहार सिविल कोर्ट में हो, चाहे बीपीएससी एग्जाम में हो, या फिर कोई भी ऐसा एग्जाम हो जिसमें आपके बिहार जी के आता है, उन सारे के सारे एमसीक्यू को हम लोग आज डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के आए हुए। ठीक है, सब लोग आइएगा एक बजे। क्या हो जाएगा इस सवाल का जवाब? विजय मोहन कवात्रा, सही जवाब क्या हो जाएगा? Vijay Mohan Kwatra is the right answer. ठीक है, तो विदेश सचिव विजय मोहन कवात्रा का कार्यकाल जो है उनकी सेवानिवृत्ति की तिथि के बाद 16 महीने के लिए बढ़ा दिया गया है और यह जानकारी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता आपके अरिमंदन बागची ने दी है। और विजय मोहन कवात्रा ने 1 मई को देश के नए विदेश सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया है, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए आज का आखिरी सवाल, अल्पसंख्यक छात्रों के लिए प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप में हाल ही में बदलाव के बाद स्कॉलरशिप किन कक्षाओं के लिए उपलब्ध है? आप लोगों को जवाब देना है। आफ्टर द रिसेंट, अभी रिसेंटली में एक बदलाव आया है प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप, यानी कि मैट्रिक से पहले के स्कॉलरशिप माइनॉरिटी स्टूडेंट्स के लिए, यानी कि अल्पसंख्यक बच्चों के लिए, उसमें अब क्या किया गया है कि इसको घटा करके क्या किया गया बताइए, कौन कौन से क्लास के लिए किया गया है? कक्षा 9 और 10, कक्षा 6 से 10, कक्षा 4 से 10, कक्षा 1 से 10, या फिर E none of the above more than above. बोलिए फटाफट, बोलिए क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर? अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी रिसेंटली कौन से क्या किया गया है तो आपका जवाब क्या होगा? ए, ए हो जाएगा, कक्षा 9 और 10, बिल्कुल सही जवाब। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Class 9 and 10 is the right answer. Class 9 and 10 इसका सही जवाब हो जाएगा। और सरकार द्वारा कक्षा 1 से 8 तक के अल्पसंख्यक समुदाय के विद्यार्थी को दी जाने वाली प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति अब बंद कर दी गई है। अब वह केवल और केवल 9वीं और 10वीं के छात्रों के लिए दी जाई जाएगी। पहले क्या था तो 1 से 10वां तक मिलता था, अब वो क्या कर दिया गया है, केवल और केवल 9th और 10th तक के स्टूडेंट्स के लिए छात्रवृत्ति कर दी गई है। और शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के तहत सरकार प्रत्येक बच्चे को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा प्रदान कक्षा 1 से 8 तक प्रदान करती है। यह भी ध्यान रखिएगा, 1 से 8 तक जो है बच्चा क्या करता है, 1 से 8 तक क्या करता है, जो सरकार है वह आपको पता ही होगा कि भाई अब एलिमेंट्री एजुकेशन जो है वह आपको मुफ्त में प्रदान करती है। और 9th और 10th के लिए जो स्कॉलरशिप अलग से दिया जाता था अल्पसंख्यकों को, वह बेसिकली अब केवल और केवल 9th और 10th के लिए रखा गया है। क्लियर है दोस्तों सब लोग को?
भैया लास्ट में बताना चाहूंगा, बीपीएससी एग्जाम क्लियर करना है। लोकनायक, लोकनायक किनको कहते हैं जरा बताइए कमेंट बॉक्स में। लोकनायक हम लोग कहते हैं जयप्रकाश नारायण को। तो जयप्रकाश नारायण की तरह अगर आपको लोगों के नायक बनने हैं, लोगों का लोकनायक बनना है, तो उसके लिए क्या करना होगा, बीपीएससी एग्जाम क्लियर करना होगा। और बीपीएससी एग्जाम के लिए आखिरी मौका है और छठवीं बीपीएससी के लिए 5 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है ये आपका बैच। इस बैच को आप एनरोल कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, इस बैच को एनरोल करने के लिए आपको adda247 ऐप को डाउनलोड करना है। यहाँ पे अपना नाम, नंबर सब लोग सेलेक्ट करना है, बिहार स्टेट स्टोर, और अपना फीडबैक जरूर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताएगा कि क्लास आप लोग को कैसी लगी। इसके अलावा बीपीएससी सेलेक्ट कर लीजिएगा। बीपीएससी सेलेक्ट करने के बाद लोकनायक बैच आ जाएगा और यहाँ पे आपकी फी नजर आएगी नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। लेकिन इतनी फी को देख के चिंता मत करना, आदित्य सर अभी है आपके लिए। आपको क्या कोड इस्तेमाल कर लेना है, वाई छह सौ चौवालीस। इस कोड का इस्तेमाल करती है आपकी फी घट करके सीधी सीधे आपकी हो जाएगी कितनी दोस्तों, तो दो हजार एक सौ निन्यानवे रुपए। और दो हजार एक सौ निन्यानवे रुपए में आपको मिलेगा यह लोकनायक बैच। तो याद रखिएगा। इसके अलावा सिविल कोर्ट के एग्जाम की तैयारी करने वाले में भी वाई छह सौ चौवालीस, इसमें आपको प्यून की बैच सेवन सेवन नाइन, क्लर्क और कोर्ट रीडर की बैच आपको मिल जाएगी कितनी, तो एट सेवन नाइन। और तीन और चारों की कंबाइंड रिद्धि बैच लेना चाहे तो यह आपको पड़ जाएगी तेरह सौ रुपए। तो तेरह सौ रुपए में इतने सारे आपको मिल जाएंगे। तो याद रखिएगा दोस्तों, यह लोकनायक बैच आपके लिए है, आप इस बैच को कर सकते हैं। कोड के रूप में आपको क्या इस्तेमाल करना है, तो वाई छह सौ चौवालीस। तो मैं उम्मीद करूंगा यह क्लास आपको अच्छी लगी हो। एक बजे याद रखिएगा, एक बजे बीपीएससी की क्लास है। तो बीपीएससी में हम लोग बीपीएससी में हम लोग क्या करेंगे, तो बिहार स्पेशल, बिहार स्पेशल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कवर अप करेंगे, चाहे आपके बिहार सिविल कोर्ट एग्जाम के लिए हो, बीपीएससी एग्जाम के लिए हो, या फिर आप मान के चलिए कि, आ, मान के चलिए कि बिहार एसआई हो, जहां पे भी आपका बिहार जी के आ रहा है वहां से लिए आपके क्वेश्चन कवर अप होंगे। आप लोग सारे के सारे लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि क्लास आप लोग को कैसी लगी है, ठीक है। चलिए तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। एक बजे मिलते हैं। Thank you and thanks for joining the class. Thank you.